जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? बहुत अच्छे भाई, सभी लाइव हैं, ऑडियो वीडियो क्लियर है? चलिए बहुत ही शानदार, सभी लाइव आ चुके हैं। तो कंटिन्यू करते हैं इस foundation batch की सीरीज को, और आज की क्लास में हम लगाने वाले हैं बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चंस। ठीक है, बिल्कुल एक थोड़ा सा झलक आपको दिखा दे सवाल का, ताकि आप जो है सेटिस्फाई हो पाएँ कि कहाँ से हम लेवल को उठाने वाले हैं और कहाँ तक हम लेवल को लेकर जाने वाले हैं। एक छोटा सा सवाल आप सभी के सामने है, सवाल का स्क्रीनशॉट ले लो और जितने ग्रुप हैं, व्हाट्सएप ग्रुप हैं, टेलीग्राम ग्रुप हैं, सबको भेजना ज़रूर, ठीक है, कि इतना दमदार सवाल है। और सबसे बड़ी बात है, ये सवाल जो है अगर इतना दमदार है तो इसका सटीक तरीका क्या होगा, कैसे बनाओगे इसको दस सेकंड के अंदर, पंद्रह सेकंड के अंदर, जरा सोचो। ठीक है, तो ये क्वेश्चन जो है आज का क्वेश्चन ऑफ the day है, बहुत ही धांसू क्वेश्चन होने वाला है मेरे भाई। ठीक है, और इसी तरीके से जो है आज हम सीरीज को शुरू करेंगे। एकदम जीरो लेवल से आज की वीडियो होने वाली है और बहुत ही हीरो लेवल तक जाने वाली है। ठीक है, समझ रहे हैं मेरी बात को? बिल्कुल। तो बात करते हैं आज के टॉपिक की। आज का टॉपिक का नाम है डिस्काउंट यानी बट्टा, और बट्टा की पहली क्लास है जहां पर हम एकदम बेसिक से लेकर हाई लेवल तक हर उस सवाल को समझेंगे, हर उस सवाल के कंसेप्ट को जानेंगे और सभी सवालों को मेरे भाई लगा पाएंगे। साथ में आप सभी के लिए जो एक फ्री गिफ्ट था हमारी तरफ से, ठीक है, हमारे चैनल की तरफ से, हमारे मेंबर्स की तरफ से, वो ये था कि आप लोगों के लिए ग्यारह घंटे की कुल मिलाकर कितने ग्यारह घंटे की सॉरी साढ़े आठ घंटे की एक एवरेज की वीडियो डाली है, वो वीडियो आप जरूर देखें। ठीक है, अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको साढ़े आठ घंटे की कंप्लीट जीरो टू हीरो की एक वीडियो है, संपूर्ण औसत। अब इस वीडियो की मैं आपको खासियत बताता हूं, अभी के माहौल में एवरेज से सबसे भयंकर भयंकर सवाल पूछे जा रहे हैं। गौर से देखो, ये एवरेज की वीडियो, ठीक है, इतने भयंकर भयंकर औसत से सवाल आए हैं, चाहे बात कर लो cgl के मेंस की, चाहे बात कर लो आप यहाँ पर एमटीएस की, सभी में एक से एक भयानक क्वेश्चन आए हैं। तो पूरा दो महीना लगा इस कंटेंट को तैयार करने में, रोज रात को यहाँ शूटिंग होती थी, एडिट होने में, हर चीज होने में, बहुत अच्छे तरीके से ये वीडियो बनाई गई है। जब आप इस वीडियो पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसे ऑप्शंस आएंगे, ठीक है, और चैप्टर वाइज भी इस वीडियो को बांट रखा है ताकि आपको कोई परेशानी जो है वो ना हो। ठीक, समझेंगे मेरी बात को। इस वीडियो को आप कंप्लीट जरूर देखेंगे ताकि आपका औसत का जो टॉपिक है, आपका जो औसत का जो डर है वो खत्म हो जाए। जैसे आप यहाँ टाइम देख रहे हैं, इस टाइमर को क्लिक करेंगे तो आपके सारे जो है यहाँ पर एक एक टाइप खुलकर आ जाएंगे। क्रिकेट के ऊपर, एज के ऊपर, सारे के सारे। साथ में टाइप नंबर सेवन, इस बात को ध्यान रखो, जितने cgl mains के स्टूडेंट हैं वो टाइप सेवन वाले क्वेश्चन जरूर लगा के जाएंगे आप। आपके लिए यहाँ पर जैसे टाइप सेवन पे क्लिक करोगे सारे के सारे फेमस क्वेश्चंस वो आ जाएंगे जो एमटीएस में, cgl के मेंस में, chsl में, सब में पूछा गया है। तो ये वीडियो जरूर देखना और जहां हो पाए, जहां तक हो पाए, ठीक है, आप जिस भी स्टेट से अपने स्टेट में हर जगह पर इस वीडियो को शेयर करिए ताकि आगे मैं आपके लिए और भी ऐसे क्लासेस लेकर आ सकूं। ठीक है भाई, बहुत अच्छे। तब तक वीडियो को जल्दी से जो है हर जगह पर शेयर कर दो, लाइक कर दो भाई। ठीक है, बिहार की धरती से प्रणाम भाई, प्रणाम आपको भी, नमस्कार। ठीक है, चलिए बात करते हैं foundation batch के बारे में। आप सभी जानते हैं foundation batch यूट्यूब में जो है कंप्लीट मैथ का एक सीरीज चल रहा है जिसमें हम कंप्लीट मैथ को पढ़ रहे हैं from zero level to hero level. ठीक, तो आज के टॉपिक को हम शुरू करते हैं और टॉपिक को जो है ये किस किस एग्जाम्स के लिए foundation batch इंपॉर्टेंट है, यहाँ सभी एग्जाम्स को मेंशन कर रखा है। अगर आप इसमें से किसी एक भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये जो सीरीज आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। ठीक है, तो बात करते हैं आज के हम डिस्काउंट की। तो डिस्काउंट का देखो पहला सवाल आपके सामने है कि buy ten get three plus thirty thirteen point three three percent additional discount, ये डिस्काउंट कितने के बराबर होगा। अब ये सवाल को जानने के पहले हमें डिस्काउंट के कंसेप्ट को जानना पड़ेगा कि डिस्काउंट होता क्या है। ठीक है, फिर उसके बाद हम वहां पर जो है समझेंगे कि डिस्काउंट अगर एक तरह का है, दो तरह का है, या जो मेथड्स होते हैं वो क्या क्या होते हैं डिस्काउंट को सॉल्व करने के। तो सबसे पहले बात को हम समझते हैं। सबसे पहली बात, अगर हम डिस्काउंट वर्ड सुनते हैं तो डिस्काउंट से मतलब क्या होता है। डिस्काउंट का मतलब हो गया हिंदी में बट्टा। ठीक है, बट्टा यहां पर। अब जैसे मानो हमारा मुन्ना है, ठीक है, हमारा मुन्ना हो गया और किसी दुकान पे जाता है कोई सामान लेने। तो हमारा मुन्ना किसी दुकान पर सामान लेने जाता है तो सामान की कीमत कितनी है, मान लो उसको जो है एक टेडी बियर पसंद आता है जो वो अपने महिला मित्र को देना चाहता है, उसकी कीमत अगर मान लीजिए नौ सौ रुपए है, लेकिन मुन्ना बेचारा हमारा बेरोजगार है, अभी रोजगार उसकी लगी नहीं है, ssc की तैयारी कर रहा है, तो वो सोचता है कि इसको कुछ कम में मिल जाता तो बड़ा सही रहता। मतलब नौ सौ रुपए का सामान वो सोचता है या तो उसको छह सौ रुपए में मिल जाए, सात सौ रुपए में मिल जाए, आठ सौ रुपए में मिल जाए, इस तरीके से करके तो नौ सौ रुपए के सामान को वो छह सौ रुपए में दुकानदार से बार्गेनिंग करवा के वो खरीद लेता है। यानी दुकानदार में जो मार्केट प्राइस था, जो उस सामान पे टैग लगा हुआ था, वो कितने का लगा था, नौ सौ रुपए का। ठीक है, और जो दुकानदार ने सामान बेचा वो कितने का बेचा, छह सौ रुपए का। तो मार्केट प्राइस और सेलिंग प्राइस का जो अंतर होता है ना, वही क्या कहलाता है, वही हमारा डिस्काउंट कहलाता है, वही हमारा बट्टा कहलाता है। किसी भी सब्जेक्ट में, किसी भी यहां पर देखो विक्रय मूल्य, अंकित मूल्य और विक्रय मूल्य का जो अंतर होता है वही हमारा बट्टा कहलाता है, वही हमारा डिस्काउंट कहलाता है। और अगर हमें डिस्काउंट का percentage पता करना हो, डिस्काउंट का प्रतिशत पता करना हो कि ये डिस्काउंट कितना परसेंट है, तो वो पता करेंगे कि डिस्काउंट बटे मार्केट प्राइस इंटू क्या करेंगे मेरे भाई, हंड्रेड करेंगे। डिस्काउंट कितने का है आप बताइए, तो बोलेंगे सर तीन सौ रुपए का डिस्काउंट है। मार्केट प्राइस कितने का है तो नौ सौ रुपए का है, और इंटू क्या कर देंगे, सौ कर देंगे, दोनों जीरो से दोनों जीरो खत्म, तीन से काटेंगे तीन बार में आएगा, तो तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंट का क्या कहेंगे, इतने का डिस्काउंट है। अब बात यहां पर आती है कि क्या हमारा सवाल इतना आसान आएगा हमारे पेपर में? तो बिल्कुल भी नहीं। डिस्काउंट कितने तरह के होते हैं, कैसे हम डिस्काउंट को निकालते हैं, कितने मेथड होते हैं डिस्काउंट को निकालने के, तो समझते चलते हैं। सबसे पहले समझिएगा मेरी बात को, जैसे कि आप लोगों को मैंने percentage में पढ़ाया था, प्रॉफिट लॉस में पढ़ाया था, हर एक बात को मैंने बड़े अच्छे तरीके से क्लियर वे में समझाया था कि मेनली जो रेट होता है, चाहे कंपाउंड इंटरेस्ट में बात करो, चाहे आप percentage में बात करो, चाहे प्रॉफिट लॉस में बात करो, दो तरह के रेट होते हैं। पहला जो रेट होता है वो आपको इंटीजर वैल्यू होता है, एक परसेंट, दो परसेंट, तीन परसेंट, चार परसेंट ऐसे कर करके। दूसरा जो रेट होता है वो होता है फ्रैक्शन वैल्यू, ग्यारह सही एक बटे नौ हो गया, जैसे साढ़े बारह परसेंट हो गया, ठीक है। उसके बाद जो है छह सही दो बटे तीन परसेंट हो गया, ऐसे सारे वैल्यूज होते हैं। तो उसी तरीके से आपका एग्जामिनर जो है वो भी आपको डिस्काउंट का रेट इसी फॉर्म में देगा, या तो वो आपको इंटीजर की वैल्यू देगा और नहीं तो वो आपको बट्टे की वैल्यू देगा। मतलब ऐसा बोल सकता है कि पहला डिस्काउंट एक परसेंट का, दूसरा डिस्काउंट तीन परसेंट का, टोटल कितने का होगा, या ऐसा दे सकता है पहला डिस्काउंट इतने का, दूसरा डिस्काउंट इतने का, तो टोटल कितने का होगा, ठीक है। अब मेरी बात को समझो, यहाँ पे ये दो तरह के डिस्काउंट है हमारे पास, लेकिन हम किस फॉर्मूला को कहां पर लगाने वाले हैं। तो सबसे पहले याद रखो formula number one. Formula number one हम किसे कहते हैं? तो फॉर्मूला वन ये कार की रेसिंग नहीं है, फॉर्मूला वन जो है इस सवाल को बनाने का सबसे सटीक तरीका है। जैसे हम बात करते हैं, जब भी हमारे जो रेट है, जब भी हमारा कोई रेट है, कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए, जब भी हमारा कोई रेट इंटीजर होता है ना, तो हम किसकी फॉर्मूला लगाते हैं? जब भी हमारा कोई भी रेट इंटीजर वैल्यू होता है, इंटीजर वैल्यू का मतलब क्या हो गया, एक से लेकर सौ तक की कोई भी गिनती आप सोच लो, तो हम मेथड का इस्तेमाल करते हैं। और कौन सा इस्तेमाल करते हैं? सक्सेसिव का मेथड। किसका इस्तेमाल करते हैं मेरे भाई? सक्सेसिव मेथड का इस्तेमाल करते हैं, इस बात को ध्यान रखो, ठीक है। सक्सेसिव मेथड का इस्तेमाल करते हैं। आपको सक्सेसिव में दो रेट अगर दे या दो डिस्काउंट दे तो सक्सेसिव कैसे लगाओगे, और तीन देगा तो कैसे लगाओगे, चार देगा तो कैसे लगाओगे, सभी के शानदार तरीके मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं। उसी तरीके से फॉर्मूला नंबर जो टू होता है वो क्या होता है, अगर हमारा अगर हमारा जो रेट है, या हम ऐसे कहें अगर हमारा जो डिस्काउंट है वो कोई फ्रैक्शन वैल्यू अटेन कर रहा है, कोई बट्टा वैल्यू अटेन कर रहा है, जैसे मान लीजिए आपका एग्जाम्पल के तौर पे ग्यारह सही एक बटे नौ हो गया, ठीक है, सोलह सही दो बटे तीन हो गया, तो ऐसे केसेस में हम इस्तेमाल करते हैं किसका, रेशियो मेथड का इस्तेमाल करते हैं। रेशियो मेथड से शानदार दुनिया में कोई मेथड नहीं है। कब? जब हमारा रेट ऐसा दिया हो। तो सबसे बड़ी बात है यहां पर कि हमें समझना पड़ेगा, हमें समझना पड़ेगा सवाल को देख के कि भैया कौन सा मेथड लगाना है। पता चले कि तुमको ऐसा मेथड, ऐसा रेट दिया गया है और तुम सक्सेसिव लगा रहे हो, पता चले चार परसेंट पांच परसेंट दिया है उसमें तुम रेशियो लगा रहे हो, ठीक है। तो सिलेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, यही सिलेक्शन आपको maths में दो सौ में दो सौ दिलाएगा, इस बात को ध्यान रखो, ठीक है। जैसे मैं छोटा सा एग्जाम्पल आप सभी के सामने बोलता हूं, मैं कहता हूं मान लो मुझे दस परसेंट का और बीस परसेंट का क्या चाहिए, दस परसेंट और बीस परसेंट का इक्विवेलेंट डिस्काउंट चाहिए। आपने कहा दस परसेंट छोड़ो, दस परसेंट छोड़ो, मैं कहा था पांच परसेंट और छह परसेंट का कितना चाहिए इक्विवेलेंट डिस्काउंट। दो डिस्काउंट है मेरे पास, एक पांच परसेंट एक छह परसेंट, इक्विवेलेंट कितने का होगा? तो आप बोलेंगे सर इक्विवेलेंट लगाने के लिए देखो सक्सेसिव का प्रयोग करेंगे, क्यों? क्योंकि ये इंटीजर वैल्यू है और दो लोगों का डिस्काउंट निकालने का फॉर्मूला होता है x plus y minus x y upon क्या हो जाएगा, हंड्रेड हो जाएगा। समझ में आ गया बात? पांच जमा पांच जमा छह, पांच जमा छह माइनस पांच इंटू छह बटे कितना, सौ हो जाएगा। पांच जमा छह ग्यारह, तीस बटे इतना जीरो पॉइंट तीन, बोलेंगे दस दशमलव सात परसेंट का कितना आ गया, डिस्काउंट आ गया। कितना आ गया, दस दशमलव सात परसेंट का हमारा क्या आ गया मेरे भाई, डिस्काउंट आ गया। लेकिन अगर यही डिस्काउंट आप ऐसे समझिए, यही डिस्काउंट आपको ऐसे कहा जाता सोलह सही दो बटे तीन का बता दो, ग्यारह सही एक बटे नौ का बता दो, ये तुम्हारा पहला डिस्काउंट है, ये तुम्हारा दूसरा डिस्काउंट है, इक्विवेलेंट डिस्काउंट कितना होगा? तो आप बोलेंगे सर डिस्काउंट बराबर, अब इस केस में क्या करेंगे, तो इस केस में रेशियो मेथड का इस्तेमाल करेंगे। क्यों रेशियो मेथड का इस्तेमाल करेंगे? क्योंकि ये बट्टे में है, क्योंकि ये बट्टे में है। मेरी बात को समझे ध्यान से। तो चलो ऐसे केस में लिखोगे मार्केट प्राइस और फिर लिखोगे सेलिंग प्राइस, क्योंकि याद रखना डिस्काउंट कभी भी मार्केट प्राइस और सेलिंग प्राइस के रेशियो से ही निकलता है। ठीक है, डिस्काउंट कभी भी मार्केट प्राइस और सेलिंग प्राइस के रेशियो से निकलता है। सोलह सही दो बटे तीन का मतलब क्या होता है, एक बटे छह। नीचे वाली जो वैल्यू होती है वो हमारी मार्केट प्राइस होती है, ऊपर वाली वैल्यू हमारी डिस्काउंट कहलाती है। यानी छह रुपए के सामान में एक रुपए का बट्टा, तो सामान छह का है, बट्टा एक का है, तो बिकेगा कितने में, पांच में बिकेगा। उसी तरीके से ग्यारह सही एक बटे नौ का मतलब क्या होता है, एक बटे नौ, यानी सामान हमारा नौ का है, एक का बट्टा यानी वो बिकेगा कितने में, तो आठ में बिकेगा। बस आपका आंसर आ चुका है और कोई दिक्कत की बात नहीं है। आप काटिए यहां पर देखिए, दो से तीन बार में कटेगा, दो से चार बार में कटेगा। सत्ताईस है और यहां पर कितना है, बीस है, कितने का डिस्काउंट, तो सत्ताईस रुपए अंकित मूल्य था, बीस रुपए विक्रय मूल्य था, सात रुपए का डिस्काउंट। सात का डिस्काउंट जनाब कितने पे, तो सात का डिस्काउंट सत्ताईस पे और इंटू कर देंगे सौ यहां पे, तो सत्ताईस बटे, ठीक है, सात बटे सत्ताईस इंटू कितना हो जाएगा, सौ हो जाएगा। तो हमें सत्ताईस सात सौ बटे सत्ताईस परसेंट जो है इसकी वैल्यू निकालनी है। ठीक है, सात सौ बटे सत्ताईस, सत्ताईस का तीन गुना कितना हो जाएगा, इक्यासी, सत्ताईस का दो गुना चौवन है, ठीक, और चौवन हो जाएगा और सोलह एक सौ साठ, ठीक है, तीस पचे आपका डेढ़ सौ के करीब में जाएगा, पच्चीस छब्बीस पॉइंट समथिंग करके जाएगा हमारा, तो इसका एग्जैक्ट वैल्यू हम निकाल सकते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं यहां पर कुछ ऐसे सवालों की जो इस बार के cgl और chsl में पूछे गए हैं, जो इस बार के chsl cgl में पूछे गए सवाल हैं और बहुत ही बेहतर सवाल है, समझिएगा सवाल को। सात सौ बटे सत्ताईस भी आप उत्तर दे सकते हैं, बाकी आपको एग्जैक्ट वैल्यू निकालनी है तो आप एग्जैक्ट वैल्यू निकालिए।
तो हमने दो बातें क्या सीखी। पहली बात हमने ये सीखा कि अगर रेट ऐसा दिया रहेगा तो सक्सेसिव का इस्तेमाल करेंगे और अगर रेट फ्रैक्शन में दिया रहेगा तो रेशियो का इस्तेमाल करेंगे। अभी तो सिर्फ आपको बेसिक बेसिक बातें बताई हैं। दो रेट दिया गया है तो बताया है मैंने, अगर तीन रेट दिया होगा तो सक्सेसिव का फॉर्मूला क्या होगा वो जानेंगे वीडियो के अंदर। उसी तरीके से यहां तीन के जगह चार, पांच, छह, सात, आठ अलग अलग रेट दिए गए होंगे तो ओवरऑल हम बट्टा कैसे निकालेंगे वो भी जानेंगे वीडियो में। ठीक है, तो सवालों के माध्यम से हम सभी कंसेप्ट को जानने वाले हैं। ठीक, तो याद रखिए ये वीडियो अपने आप में एक खतरनाक वीडियो होने वाली है यूट्यूब पे डिस्काउंट की, जिसमें आप हर तरह के कंसेप्ट को जानेंगे। ठीक है, तो सबसे पहला सवाल आपके सामने कि buy ten get three free plus thirteen point three three percent discount, दो तरह के डिस्काउंट दिए जाते हैं, तो बताओ ये किसके बराबर होगा। चलो एग्जाम्पल से समझते हैं। हमारी प्यारी मुन्नी है, ठीक है, मुन्नी को बार्गेनिंग करने का बड़ा शौक है, मतलब माल भो आ, आ, क्या कहते हैं मोल भाव करने का बड़ा शौक है। दुकान में जब जाती है तो कहती है भैया हमको डिस्काउंट चाहिए, तो भैया बोलते हैं ठीक है भैया कोई दिक्कत की बात नहीं, हम तुमको डिस्काउंट दे देंगे, ठीक। लेकिन वो बोलती है नहीं भैया ऐसे नहीं चलेगा, देखो बात ऐसा है, ये तो आपका ऑफर चल रहा है कि हम दस सामान को खरीदेंगे तो तीन को मुफ्त मिलेगा, हमको और एडिशनल डिस्काउंट चाहिए। तो दुकानदार बोलता है ठीक है मुन्नी कोई बात नहीं, तुम तेरह दशमलव तीन तीन परसेंट का और डिस्काउंट लेके चले जाओ। जब मुन्नी अपने घर पे जाती है तो कैलकुलेट करती है कि उसको टोटल कितने का डिस्काउंट मिला है, उसको टोटल कितने का डिस्काउंट मिला है, इस बात को ध्यान रखो। समझ में आ गया टोटल कितने का डिस्काउंट मिला, कैसे कैलकुलेट करेंगे जब आपके दो अलग अलग डिस्काउंट को मिक्स कर दिया जाएगा। अब यहां पर यह सवाल दो अलग अलग तरह के डिस्काउंट को मिलाकर बना है, तो ऐसे सवालों को हम हल कैसे करते हैं समझिएगा। जैसे अगर मैं सिंपल आपको एक बात बोलूं ना कि मैं आपको कह रहा हूं बाई फाइव और get two free, buy five और गेट टू फ्री, तो ऐसे केस में आप डिस्काउंट कैसे निकालेंगे। पांच खरीदो दो मुफ्त लेकर आओ, तो आप इसको एक दुकानदार के नजरिए से समझो। आप ऐसे समझो कि आप एक दुकानदार हो और आपके दुकानदार में मान लीजिए आपके दुकान में टोटल कुल मिलाकर सात आइटम रखे गए हैं। कितने आइटम रखे गए हैं? सात आइटम रखे गए हैं। एक व्यक्ति आता है, उसमें से ये जो है हर आइटम की कीमत एक एक रुपए की है। एक व्यक्ति आता है, पांच आइटम उठा के लेके चला जाता है, पांच की पेमेंट करता है और दो मुफ्त लेकर जाता है। आपने उसको कितने का डिस्काउंट दिया? तो कभी भी my dear याद रखना, मार्केट प्राइस और सेलिंग प्राइस के रेशियो से ही क्या मिलता है, डिस्काउंट मिलता है। आपके दुकान में टोटल सामान कितने का रखा गया? सात सामान। हर सामान की कीमत एक रुपए की थी, यानी मार्केट प्राइस हो गया सात। उसने आपको पैसे कितने के दिए? उसने आपको पांच के पैसे दिए, यानी पांच रुपए उसने आपको दिए हैं। तो सेलिंग प्राइस कितना है? तो सेलिंग प्राइस है पांच। तो यहां से अगर मुझे डिस्काउंट का प्रतिशत पता करना होगा तो मैंने कितने का डिस्काउंट दिया? दो का। कितने के ऊपर? सात के ऊपर। तो दो बटे सात इंटू सौ। आपको पता है एक बटे सात चौदह सही दो बटे सात होता है, तो दो बटे सात कितना होगा? अट्ठाईस सही चार बटे सात परसेंट जो होगा वो हमारा करेक्ट आंसर होगा। तो ऐसे केसेस में अगर आप शॉर्ट में सीधा का सीधा आंसर लिखना चाहते हैं तो आपको क्या करना होता है, आप सीधा बोलते हैं कितना फ्री मिला मुझे बताओ, तो दो फ्री मिला, और बट्टे में पांच जमा दो दोनों को जोड़ दीजिए, दो बटे सात ही आपका क्या कहलाएगा, डिस्काउंट का percentage कहलाएगा। मेरी बात को समझ गया आ गया? ठीक है, मेरी बात समझ में आ गई आप लोगों को? चलिए बहुत अच्छी। हाँ सर, तो अब यहां पर देखते हैं, जैसे मानो कल के दिन मैंने कहा कि आप बाई करिए, कितना बाई करिए, पांच सौ आइटम बाई करिए और आपको कितना आइटम मिलेगा, दो सौ, या मान लीजिए आपको ढाई सौ आइटम मुफ्त मिलेगा। तो आप मुझे बताओ यहां पर पांच सौ खरीदने पे ढाई सौ आइटम फ्री मिल रहा है, डिस्काउंट कितने का? तो आप सीधा का सीधा बोलेंगे फ्री कितना है, ढाई सौ, और टोटल पांच सौ बटे ढाई सौ, पांच सौ और ढाई सौ साढ़े सात सौ, यानी ढाई सौ मुफ्त मिलेगा टोटल साढ़े सात सौ आइटम पे। तो डिस्काउंट एक बटे तीन का, और एक बटे तीन को कितना कहते हैं, तैंतीस दशमलव तीन तीन परसेंट कहते हैं। तो फिलहाल जैसे ये सवाल मुझे बनाना है तो इस सवाल को मैं कैसे बनाऊंगा? सिंपल सा सवाल मुझसे बोला गया है कि भैया देखो तुमको बात ऐसी है, ठीक है, ये सवाल बहुत सिंपल सा बोला गया, दस खरीदो तीन मुफ्त पाओ और तेरह दशमलव तीन तीन परसेंट। अब छोटी छोटी बातों को अगर आप पेपर में ध्यान नहीं रखोगे ना, पक्का जो है वहां पर आप अपने नंबर गंवा के आने वाले हो, इस बात का ध्यान रखो। अगर मैं यहां पर तैंतीस दशमलव तीन तीन परसेंट दे देता, अगर मैं यहां पर तैंतीस दशमलव तीन तीन परसेंट दे देता, आप तुरंत एक बटे तीन बोल देते, लेकिन तेरह दशमलव तीन तीन परसेंट है। अब तेरह दशमलव तीन तीन परसेंट है तो उसको आप कैसे सॉल्व करने वाले हो? तो समझते हैं सबसे पहले बात को, ऐसे सवालों को हम हल कैसे करते हैं। आप सबसे पहले क्या लिखिए तो मार्केट प्राइस, फिर उसके बाद क्या लिखिए तो सेलिंग प्राइस। सवाल में बोला गया है दस को खरीदो और तीन मुफ्त पाओ, दस को खरीदो और तीन मुफ्त पाओ, यानी दुकानदार के नजरों से सोचो, एकदम उसकी प्यारी प्यारी नजरों से सोचो यहां पर, तो बोलोगे दस और तीन मिलाकर तेरह, यानी मार्केट प्राइस कितना है, तो मार्केट प्राइस तेरह रुपए है। खरीदा कितना है, दस खरीदा है, यानी पैसे भी मुझे दस के मिले होंगे, तो सेलिंग प्राइस कितना आ जाएगा, आ जाएगा हमारा दस रुपए। उसके बाद तेरह दशमलव तीन तीन परसेंट का डिस्काउंट, देखो दस परसेंट का डिस्काउंट का मतलब क्या होता है, एक बटे दस होता है, समझ में आ गया मेरी बात को। और तीन दशमलव तीन तीन परसेंट का बट्टा कितना होता है, तो बोलोगे सर दस बटे तीन, ठीक है, एक बटे तीस के बराबर होता है। किसके, एक बटे तीस के बराबर होता है। और आपको जो है कितने की वैल्यू बतानी है, तेरह दशमलव तीन तीन परसेंट की वैल्यू बतानी है। तो क्या आपकी आंखें ये नहीं देख पाती कि तेरह दशमलव तीन तीन जो है वो दस परसेंट और तीन दशमलव तीन तीन परसेंट का जोड़ है। दस परसेंट का बट्टा एक बटे दस होता है, तीन दशमलव तीन तीन का बट्टा एक बटे तीस होता है। जब हम एक बटे दस को और एक बटे तीस को जोड़ते हैं यहां पर, तो ये हमारा चार बटे तीस यानी दो बटे कितना आ जाता है, दो बटे पंद्रह आ जाता है। तो बट्टा का पता होना बहुत जरूरी है my dear कि ये बट्टा किसके बराबर है, दो बटे पंद्रह के बराबर। ये जो बट्टा है ना, ये बट्टा कितने के बराबर है, दो बटे पंद्रह के बराबर। तो हम ऐसा कहेंगे पंद्रह रुपया का सामान था दो रुपया का डिस्काउंट दिए, तो मार्केट प्राइस था पंद्रह रुपया का, दो रुपया का डिस्काउंट दिए यानी तेरह रुपया में बेचे। तो पहला डिस्काउंट खरीदा तेरह, ठीक है, देखो यहां पर खरीदा दस और बेचा फ्री तीन मुफ्त में मिला। कैसे लिखेंगे? टोटल मार्केट प्राइस में लिख देना और सेलिंग प्राइस में दस लिख देना। दूसरे वाले को बट्टे में कन्वर्ट कर देना, बट्टे में कन्वर्ट किए तो पंद्रह से तेरह आ गया, तेरह से तुम्हारा तेरह खत्म, पांच से काटोगे तीन बार में, पांच से काटोगे दो बार में, तीन अनुपात दो। तीन रुपए के सामान को दो में बेच रहे हो, कितने का डिस्काउंट? एक का, कितने के ऊपर? तीन के ऊपर, एक बटे तीन, तैंतीस दशमलव तीन तीन परसेंट मारो और आगे बढ़ो। ठीक है, सवाल एग्जामिनर को टफ बनाने दो, वो उसका काम है, लेकिन सॉल्यूशन को इजी बनाना वो आपका काम है और मेरा काम है, इस बात को ध्यान रखिए। ठीक है, समझ में आ गया? ठीक है, क्लियर है? बताओ जल्दी से। चलो अगला सवाल देखो, अगला सवाल आपके सामने है, एकदम प्यारा सा क्वेश्चन है। आपसे बोला गया है कि पंद्रह परसेंट, दस परसेंट और बीस परसेंट का सिंगल इक्विवेलेंट डिस्काउंट बताओ। ये इस बार के chsl में पूछा गया सवाल है। अब बोलोगे सर तीन डिस्काउंट आया और सवाल देखो तो पंद्रह, दस और बीस करके दे रखा है, तो कैसे इक्विवेलेंट डिस्काउंट निकालेंगे? अब जब ऐसे सवाल आपके परीक्षा में आएंगे जहां पर तीन अलग अलग बट्टा दिया जाएगा, तीनों के तीनों इंटीजर होंगे, तो दुनिया का कौन सा फॉर्मूला लगाओगे? आपको हर चीज में पढ़ाता हूं, यहां पे आपको एक एक बात मैं बताता तो हूं कि सोचो जरा, जब हम कंपाउंड इंटरेस्ट पढ़ रहे थे, ठीक है, जब हम प्रॉफिट लॉस पढ़ रहे थे, जब हम percentage भी पढ़ रहे थे, तो हम क्या सीखे वहां पर? देखो सक्सेसिव का पता है क्या होता है? सक्सेसिव को दो जगह पर इस्तेमाल किया जाता है, दो केस में इस्तेमाल किया जाता है, एक सक्सेसिव का इंक्रीज में और दूसरा सक्सेसिव डिक्रीज में। इंक्रीज आप कहां कहां पढ़ते हैं? तो इंक्रीज आप percentage में पढ़ते हैं और कंपाउंड इंटरेस्ट में, और डिक्रीज सिर्फ एक ही जगह पढ़ते हैं, वो पढ़ते हैं आप डिस्काउंट में। इस बात को ध्यान रखें, माइंड में पिक्चर का क्लियर होना बहुत जरूरी है कि कोई भी चीज हम पढ़ रहे हैं तो कहां पढ़ रहे हैं। यहां पर जैसे percentage में आप क्या पढ़ते हैं, किसी व्यक्ति के इनकम को दस परसेंट बढ़ा दिया, फिर अगले साल दस परसेंट बढ़ा दिया, फिर बीस परसेंट बढ़ा दिया, टोटल कितना बढ़ेगा। कंपाउंड इंटरेस्ट में आप उसी को ब्याज के तौर पर पढ़ते हैं और डिस्काउंट में आप वही सक्सेसिव डिक्रीज के फॉर्म में पढ़ते हैं। तो आप सक्सेसिव को दो जगह पे लगाते हैं, एक percentage और कंपाउंड इंटरेस्ट में, दूसरा लगाते हैं डिस्काउंट में। यहां पर जब आप इस्तेमाल करते हैं तो सक्सेसिव इंक्रीज इस्तेमाल करते हैं और डिस्काउंट यानी बट्टा में जब इस्तेमाल करते हैं तो डिक्रीज इस्तेमाल करते हैं। अब बात करते हैं सक्सेसिव इंक्रीज का, जो हम पढ़ा करते थे कहां पर, percentage में, और उसके बाद हम उसको कंपेयर करेंगे इंक्रीज वाले को किसके साथ my dear, increase वाले को डिक्रीज वाले के साथ, ताकि मेरे भाई आप सभी जो है इस फॉर्मूला से रूबरू हो जाओ और आप इस कंसेप्ट से रूबरू हो जाओ। याद रखना जब हमें सक्सेसिव इंक्रीज लगाना होता है, ठीक है, दो टर्म में लगाना होता है, तो फॉर्मूला क्या होता है, तो बोलोगे sir x plus y plus x into y upon hundred. ये कहां पढ़ते थे, percentage और कंपाउंड इंटरेस्ट में। उसी तरीके से जब हमें तीन टर्म के लिए लगाना होता था ना, जब हमें तीन टर्म के लिए लगाना होता था तो हमारा फॉर्मूला इतना होता था, जब तीन टर्म के लिए लगाना होता था तो भी पढ़ाया था आपको x plus y plus z plus x y plus y z और प्लस जेड एक्स बटे में कितना, सौ।
और प्लस एक्स वाई जेड बटे में दस हजार। ये हमने आपको पढ़ाया था, कब पढ़ाया था? जब हम सक्सेसिव इंक्रीज की बात करते हैं। जैसे मान लीजिए पहले वर्ष का ब्याज दस परसेंट, दूसरे वर्ष का ब्याज बीस परसेंट, तो टोटल कैसे निकलेगा, तीसरे वर्ष का ब्याज तीस परसेंट। तो आप इन दो फॉर्मूले का इस्तेमाल करके कर सकते हैं। यह सक्सेसिव इंक्रीज में आता है। तो डिस्काउंट में सेम कंसेप्ट रहता है, बस थोड़ा सा माइनस प्लस बदलता है, और वो माइनस प्लस ध्यान रहा तो नंबर फ्री के लेके आओगे, इस बात को ध्यान रखो। दो केसेस में क्या होगा, तो दो केसेस में डिस्काउंट होगा x plus y minus x y बटे सौ। उसी तरीके से तीन केसेस में क्या होगा, तो बड़ा प्यारा है, तीन केसेस में डिस्काउंट होगा same, x plus y plus, देखो फॉर्मूला लिख रहा हूं भूलना मत, x plus y plus z minus x y plus y z plus z x बट्टे में कितना हो जाएगा, तो बट्टे में तुम्हारा सौ हो जाएगा, और फिर प्लस करोगे एक्स वाई जेड और बट्टे में कितना दस हजार को। मतलब आपका प्लस में इंक्रीज में और डिक्रीज में कहां फर्क है, तो ये वाला प्लस यहां माइनस बन जाता है और यहां पर ये वाला प्लस आपका माइनस बन जाता है। बस मतलब एक फॉर्मूला ध्यान रखो, उससे आप percentage कंपाउंड इंटरेस्ट के भी सवालों को कर पाओगे और उससे आप डिस्काउंट के भी सवालों को कर पाओगे। तो जहां पर मेरे भाई ये सवाल पंद्रह, दस और बीस का दिया गया था, हम कैसे निकालते, हम अपने फॉर्मूला का प्रयोग करते हैं। एक बार फॉर्मूला आपके सामने लिख दे रहा हूं कि टोटल डिस्काउंट तीन केसेस में क्या होता है, तो बोलेंगे sir x plus y plus z minus x y plus y z plus z x divided by कितना हो जाएगा, सौ हो जाएगा, और प्लस हम लिखेंगे एक्स वाई जेड अपॉन दस हजार। याद रखना कैलकुलेशन एकदम राफेल से भी ज्यादा तेज होनी चाहिए, तभी सवाल को पेपर में बना पाओगे। बीस दस तीस, तीस और पंद्रह कितना हो गया बताओ, तो पैंतालीस हो जाएगा। इसको सीधा का सीधा पैंतालीस लिखो मेरे भाई। एक्स वाई का मतलब कितना हो गया डेढ़ सौ, वाई जेड का मतलब कितना हो गया दो सौ, और यहां पर कितना हो गया तीन सौ, तीन सौ दो सौ पांच सौ साढ़े छह सौ, साढ़े छह सौ को सौ से भाग करोगे छह दशमलव पांच आएगा, और आपस में सबको गुना कर दो तो पंद्रह इंटू दो तीन सौ, तीन हजार, तीन हजार बटे दस कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट थ्री हो जाएगा। तो पैंतालीस में से छह दशमलव पांच को घटाकर आपको जीरो पॉइंट थ्री ऐड करना है, आपका जो आएगा पॉइंट एट आएगा, और आठ जो है इकाई के स्थान पर एक ही है, thirty eight point eight is the correct answer. समझेंगे आपका देखो दस में से पांच जाएगा तो पांच आएगा, पांच और तीन इकाई के स्थान पे आठ आएगा, ऑप्शन नंबर सी जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। बिल्कुल मेरे भाई समझ में आ गया। आप ऐसे भी सोच लो तेरह में से पांच गया तो कितना आएगा, आठ आएगा, आप ऐसे भी कह सकते हो, इकाई के स्थान पे कर सकते हो। तो फॉर्मूला ध्यान रहा तो देख रहे हो कितने सेकंडों में बना पाए, लेकिन अगर वही ध्यान नहीं रहता तो क्या करते, बैठ के लिपापोती करते रहते पेपर में और कितना समय खराब होता। ठीक है, तो इस बात का ध्यान रखिए। चलिए अगला सवाल देखिए। अगला सवाल कुछ ऐसे ही आपको दिया गया है, सोलह दशमलव छह छह, बीस परसेंट और तीन दशमलव तीन तीन का सिंगल डिस्काउंट आपसे पूछा गया है कि बताओ इकलौता डिस्काउंट कितने का होगा। कैसे बताओगे सिंगल डिस्काउंट के बारे में, बोलो।
तो ऐसे सवालों में सिंगल डिस्काउंट अगर आपको बताना है तो मैंने आपको क्या कहा था कि नजरें दौड़ाओ जरा अपनी प्यारी प्यारी कि भैया ये जो है इंटीजर वैल्यू है कि फ्रैक्शन वैल्यू है। बोलोगे ना सर इंटीजर तो हमको दूर दूर तक नहीं दिखता है, ये भी फ्रैक्शन है और ये भी फ्रैक्शन है। फ्रैक्शन है तो कैसे हल करेंगे? फ्रैक्शन है तो रेशियो का इस्तेमाल करेंगे। किसका? रेशियो का। सबसे पहला टर्म यहां पर लिखेंगे मार्केट प्राइस और दूसरा लिखेंगे सेलिंग प्राइस। सोलह दशमलव छह छह यानी एक बटे छह के बराबर, छह रुपए में एक रुपया का बट्टा। तो मार्केट प्राइस छह है और सेलिंग प्राइस कितना है तो पांच है। बीस परसेंट का मतलब क्या होता है? बीस परसेंट का मतलब होता है पांच रुपए के सामान को आप चार में बेच रहे हैं। और तीन दशमलव तीन तीन का मतलब क्या होता है? तीन दशमलव तीन तीन को जब आप जानेंगे तो बोलेंगे सर ये एक बटे तीस होता है, यानी तीस रुपए के सामान को आप एक का बट्टा दे रहे हैं तो आप उनतीस में बेच रहे हैं। तीस रुपए के सामान को आप एक का बट्टा दे रहे हैं तो उनतीस रुपए में बेच रहे हैं। अब बात करते हैं यहां पर ये हमारा टोटल डिस्काउंट कितने के बराबर, पांच से हमारा पांच का स्वाहा हो जाएगा, दो से हम दो बार में काटेंगे, दो से तीन बार में काटेंगे, दो से कितनी बार में काटेंगे तो पंद्रह बार में, पंद्रह इंटू तीन कितना, पैंतालीस रुपए का सामान, और कितने में हमने बेचा, उनतीस रुपए में। कितने का डिस्काउंट मेरे भाई? तो बोलोगे सर यहां पर जो डिस्काउंट है वो सोलह का है, कितने के ऊपर, पैंतालीस के ऊपर। अब अगर गौर से देखोगे ना तो सवाल को कैलकुलेट करने की भी आवश्यकता नहीं है। आप यहां पर गौर से देखिए तो कितने की कमी आ रही है, तो बोलेंगे सर सोलह की। कितने के ऊपर कमी आ रही है तो पैंतालीस की। पैंतालीस का बीस परसेंट होता है नौ और इसका चालीस परसेंट होगा अट्ठारह, ये अट्ठारह से भी कम है, यानी जितने भी ऑप्शंस होंगे वो चालीस परसेंट से कम वाला ही उत्तर होगा। ये भी चालीस परसेंट से ज्यादा है, ये भी चालीस परसेंट से ज्यादा है, ये भी चालीस परसेंट से ज्यादा है, मतलब ऑप्शन नंबर जो सी है वो करेक्ट आंसर है मेरे भाई। सिंपल सा बात है, देखो इसका चालीस परसेंट अट्ठारह होगा और डिस्काउंट सोलह रुपए का मिला है, यानी हमारा डिस्काउंट चालीस परसेंट से भी कम है और उससे कम एक ही answer option number C is the correct answer. Calculate करने की भी आवश्यकता नहीं है। ठीक है, समझ गए बात को। चलिए अगला सवाल देखिए। अगला सवाल इस बार का मोस्ट फेमस क्वेश्चन है, एकदम तीन स्टार इसको लगा लो मेरे भाई। ठीक है, सवाल में बोला जाता है कि एक कंपनी जो है वो चार तरह का डिस्काउंट देती है और इस चार तरह के डिस्काउंट में कस्टमर के लिए सबसे फायदेमंद कौन सा होता है। ठीक है, बहुत ही प्यारा और खूबसूरत सवाल, एकदम बोलते हैं ना खूबसूरत सवाल है ये, क्योंकि सबसे ज्यादा ट्रेंडिंग में है अभी। खूबसूरत, समझ रहे हो? कुछ बच्चे तो खूबसूरत वर्ड से जो है एकदम दिल पे ही ले लेंगे। अरे ऐसा नहीं है, देखो बात ऐसा है, वो भी खूबसूरत है, कोई दिक्कत की बात नहीं, बट सवाल भी खूबसूरत होता है। अब ये सवाल को देखोगे ना तो हर जगह अपना तांडव मचाए हुए है और गारंटी है मेरा मेंस में आएगा, upsi में आएगा, हर जगह पे आएगा। लेकिन जो लॉजिक हम आपको दे देंगे ना वो दुनिया के किसी किताब में नहीं लिखा होगा, इस बात को ध्यान रखिए। बहुत ही शानदार लॉजिक है ऐसे सवालों का। आप इस सवाल को मात्र एक सेकंड में आंसर दे पाएंगे, मात्र एक सेकंड में। ठीक है, मात्र एक सेकंड पे बिना कैलकुलेट किए कैसे देंगे आप देखिए।
चलिए सबसे पहले बात करते हैं, पता है क्या होता है, समझिए कि आप दुकान में गए और आपके सामने चार ऑप्शंस रख दिए गए। जैसे आप जाते हैं ना मेहमान नवाजी में, तो चाय भी है, ठंडा भी है, बिस्किट भी है, मिक्सचर भी है, सर क्या खाना पसंद करेंगे आप, तो आप अपने हिसाब से चूज करते हैं। उसी तरीके से क्या होता है, एक कस्टमर किसी दुकान में जाता है और वो कस्टमर दुकान में जाता है तो दुकानदार बड़ा चालाक है, वो जानता है कस्टमर की बुद्धि फ्री हुई है, इसको गणित उतना आता नहीं है, तो उसके सामने चार ऑप्शन यहाँ पे रखता है। सर आप ये वाला डिस्काउंट लेना पसंद करेंगे या फिर ये वाला लेना पसंद करेंगे या ये वाला या फिर ये वाला। अब कस्टमर ठहरा बनिया आदमी, ठीक है, उसको क्या पता कि दुकानदार को नहीं पता है कि वो बनिया है, तो वो क्या करता है, वो सोचता है भैया सबसे ज्यादा डिस्काउंट हमको किसमें मिलेगा, तो हम कैसे कैलकुलेट करें। वो बोलता है बस आदित्य सर की वीडियो देखी थी और वीडियो में उन्होंने एक ही बात बताया था कि अगर इन सब का जोड़ बराबर होगा, अगर इन सब का जोड़ बराबर होगा मेरे भाई, तो सबसे ज्यादा वही डिस्काउंट होगा जिनके आपस में सबसे ज्यादा अंतर होगा। मेरे बातों को बड़े ध्यान से समझिएगा, बार बार कह रहा हूं, नोट कर लीजिए कॉपी में, सबसे ज्यादा वही डिस्काउंट होगा, ठीक है, सबसे ज्यादा वही डिस्काउंट होगा जिनका आपस का अंतर सबसे ज्यादा होगा। इन दोनों को जोड़ो ये भी चालीस, इन दोनों को जोड़ो चालीस, इन दोनों को जोड़ो चालीस, इन दोनों को जोड़ो चालीस, सबसे ज्यादा अंतर। अब सबसे ज्यादा अंतर किसके में होता है, जैसे कहते हैं ना जमीन आसमान का अंतर है, मतलब जो एकदम दूर और एकदम करीब में हो। आप देखोगे तो ये दोनों पास पास में हैं, ये भी दोनों काफी पास हैं, ये भी दोनों पास हैं, लेकिन अड़तीस और एक इनके बीच में सबसे ज्यादा अंतर है, तो इनके बीच में सबसे ज्यादा अंतर है तो सबसे ज्यादा डिस्काउंट कौन कैरी करेगा, डी। इसलिए मैंने कहा ना नजरों नजरों से जो है सवाल को बना दोगे एक सेकंड में, नजरों नजरों से इस सवाल को बना दोगे एक सेकंड में। याद रखना, ऐसे सवाल जब भी आए, जब भी आपसे पूछा जाए कि कस्टमर को सबसे ज्यादा फायदा किसमें मिलने वाला है और सबका सम सेम बराबर हो, तो जिसका अंतर सबसे ज्यादा डिस्काउंट उसमें सबसे ज्यादा, और जिसका अंतर सबसे कम डिस्काउंट उसमें उतना ही कम होगा। ठीक है, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। चलो आ जाओ अगला सवाल देखो, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन एक और। सवाल में बोला गया है तीन इक्वल सक्सेसिव डिस्काउंट जो है वो अड़हत्तर पॉइंट चार परसेंट के बराबर हैं, तो बताओ यहां पर प्रत्येक डिस्काउंट कितने के बराबर होगा। ऐसे ही आपका एग्जामिनर क्या करेगा, बोलेगा दो डिस्काउंट जो है तुम्हारे, दो डिस्काउंट जो है यहां पर छत्तीस परसेंट के बराबर है, तो बताओ यहां पर प्रत्येक डिस्काउंट कितने का होगा। उसी तरीके से तीन डिस्काउंट तुम्हारे अड़हत्तर पॉइंट चार परसेंट के बराबर है, तो प्रत्येक डिस्काउंट कितने का होगा। मतलब हमें यहां पर अब टोटल वैल्यू दे दी जाएगी और इक्विवेलेंट वैल्यू कैलकुलेट करनी होगी। तो इस बात का ध्यान रखो, मैं बार बार आपसे एक ही बात कह रहा हूं कि बेटा तुमको डिस्काउंट निकालना है मेरे भाई, चाहे आपको कुछ भी निकालना है, डिस्काउंट कैसे निकलेगा तो मार्केट और सेलिंग के रेशियो से ही निकलेगा, इस बात को ध्यान दीजिए, ठीक है।
तो यहां पर चलिए, जैसे मान लीजिए मैंने कहा कि x percent का और x percent का दो डिस्काउंट है जो छत्तीस परसेंट के बराबर है, तो x की वैल्यू कैसे निकालेंगे? तो आप बोलेंगे सर एक ही मेथड फॉलो करेंगे हम, वो करेंगे मार्केट प्राइस और सेलिंग प्राइस का रेशियो लिखेंगे। मान लो मार्केट प्राइस तुम्हारा सौ रुपए है और उसमें छत्तीस का डिस्काउंट है, तो कितने में बेचोगे? चौसठ में बेचोगे। कितने डिस्काउंट के बाद है? तो बोलोगे सर दो डिस्काउंट के बाद है, तो आपको दो से एक पर लेकर आना है, तो क्या करेंगे? रूट लगाएंगे। यहां पर सौ का रूट दस होता है, चौसठ का रूट आठ होता है, दस का सामान आठ में बेच रहे हो, दो का डिस्काउंट दस के ऊपर यानी बीस परसेंट जो होगा वो करेक्ट आंसर होगा। उसी तरीके से यहां पर आपको बोला गया, देखो जब दो डिस्काउंट दिया गया होगा तो रूट लगाएंगे, और जब तीन दिया गया हो तो क्या लगाएंगे? क्यूब रूट लगाएंगे। दो से एक पर आना होता है, तीन से एक पर आना होता है, एक पर आओगे तो ही वास्तविक वैल्यू बता पाओगे। उसी तरीके से यहां बोला गया तीन डिस्काउंट इतने के बराबर है, तो बताओ इक्विवेलेंट कितने का होगा? तो क्या बोलोगे? बोलोगे सर मार्केट प्राइस लिखेंगे फिर सेलिंग प्राइस लिखेंगे। मार्केट प्राइस को अगर मान लो सौ रुपया मानते हैं, उसमें से अठहत्तर दशमलव चार घटा दे तो इक्कीस दशमलव छह आएगा। ये इनका अनुपात हो गया। जब तक अनुपात नहीं निकालोगे, जब तक रेशियो नहीं निकालोगे, सवाल को नहीं बना पाओगे। तो काम करो, दस से दोनों साइड गुना कर दो, दस से गुना किए तो हजार हो गया और ये आपका दो सौ सोलह हो गया। ये रेशियो कब आया है? तीन बट्टा देने के बाद, तीन बट्टा देने के बाद। तो अगर दो बट्टा देने के बाद आया होगा तो स्क्वायर रूट करना, और तीन बट्टा देने के बाद आया होगा तो क्यूब रूट करना। तो यहां पर बोलोगे सर इसका क्यूब रूट करते हैं, यहां पर हजार का क्यूब रूट कितना होगा? दस, और इसका क्यूब रूट कितना होगा? छह। दस के सामान को छह में बेच रहे हो, कितने का डिस्काउंट? चार का। कितने के ऊपर? दस के ऊपर। चार बटे दस इंटू सौ करेंगे तो कितना आएगा? चालीस परसेंट आएगा। ऑप्शन नंबर जो सी है वो करेक्ट आंसर है। ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। दो का डिस्काउंट आया स्क्वायर रूट करेंगे, तीन का आया क्यूब रूट करेंगे, चार का आया तो उसका वन फोर्थ पावर करेंगे। ठीक है मेरे भाई, चलिए आ जाइए अगला सवाल देखिए। अगला सवाल और खूबसूरत प्रश्न आप सभी के सामने। अजीत कुमार, श्रेया चौहान, ब्रह्मचारी, नेहा कुमारी, बहुत अच्छे, स्मार्ट यादव, बहुत ही शानदार भाई। वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब तो करे ही करे। हर जगह पर वीडियो को जो है वो शेयर करते रहें, हर जगह पर आप जो है इसको वायरल करते रहें। अब सवाल को देखिए, कुछ ऐसा सवाल भी अटपटा आपके सामने आ सकता है जहां पर आपको एग्जामिनर फंसाएगा। क्या बोलेगा आपको कि देखो दो सक्सेसिव तुम डिस्काउंट लगाए और दोनों जो है वो बाईस सही दो बटे नौ के करीब में आया। अगर पहला डिस्काउंट तुम्हारा इतने का है तो दूसरा कितने का होगा। मतलब आपका एग्जामिनर, अब देखो पहले क्या किया, पहले आपका एग्जामिनर ये बोला कि देखो दस परसेंट का और दस परसेंट का डिस्काउंट है तो बताओ कितने के बराबर। दूसरे में आपका एग्जामिनर ये बोल दिया कि एक्स परसेंट का और एक्स परसेंट का डिस्काउंट अगर उन्नीस परसेंट के बराबर है तो एक्स का मान क्या होगा। और तीसरा कैटेगरी उसने ऐसा डाल दिया, पहला डिस्काउंट दस परसेंट का, दूसरा डिस्काउंट एक्स परसेंट का, टोटल अगर उन्नीस परसेंट का है तो ये एक्स बताओ क्या होगा। ये तीन तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। कैटेगरी दिमाग में फिट रहेगा ना तो बना सकते हो। इसमें क्या लगाते हैं, सक्सेसिव लगाते हैं, और बाकी दोनों किससे बन जाता है, बाकी दोनों हमारा रेशियो के मेथड से बन जाता है।
ठीक है। अब जैसे जब भी आपका एग्जामिनर ऐसा थोड़ा सा खचड़ाई करे, क्या करे कि टोटल डिस्काउंट आपको दे देता है, उसमें से एक का मान दे देता है, एक गायब कर देता है, या आपको क्या करेगा टोटल तीन का वैल्यू दे दे, पहला डिस्काउंट दे दे, दूसरा दे दे और टोटल दे दे, और पूछे तीसरा कितना था। तो ऐसे सवालों को कैसे बनाते हैं वो देखिए। आप बोलेंगे सर यहां पर मार्केट प्राइस को लिखिए, फिर यहां पर क्या लिखिए सेलिंग प्राइस, क्योंकि डिस्काउंट कभी भी इनके अनुपात से ही मिलता है। पहला डिस्काउंट कितने का है बताओ, साढ़े बारह परसेंट का। साढ़े बारह परसेंट कितने के बराबर, तो साढ़े बारह परसेंट एक बटे आठ के बराबर, यानी आठ रुपए के सामान में एक रुपया का डिस्काउंट है तो बेचोगे कितना में, सात में बेचोगे। ये तुम्हारा पहला डिस्काउंट था। क्या दूसरे डिस्काउंट के बारे में कहीं पर भी कोई चर्चा है? तो बिल्कुल भी चर्चा नहीं है। और ओवरऑल डिस्काउंट कितना है, तो बाईस सही दो बटे नौ, बाईस सही दो बटे नौ कितने का मान होता है, तो ये दो बटे नौ का मान होता है। यानी यहां पर हम कह सकते हैं नौ रुपए के सामान में दो रुपया का डिस्काउंट, यानी सात रुपए में। अब जब भी आपका रेशियो ऐसा है ना, चाहे percentage में ही यह सवाल क्यों ना दे दे, ये आपके लंबाई का रेशियो है और ये आपके एरिया का रेशियो है, तो बता दो यहां पर कि आपका ब्रेथ का रेशियो यानी चौड़ाई का रेशियो कितना होगा। कैसे हल करते हैं वो देखो, बहुत ही शानदार। क्या करेंगे, नौ के ऊपर लिखना है तो नाइन इंटू सेवन लिखेंगे यहां पर, ठीक है। और यहां पर सात के ऊपर लिखना है तो सात तो आएगा ही आएगा, और क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे किसके साथ, आठ के साथ। इस बात को समझिए बड़े ध्यान से। नौ के ऊपर लिखना है तो नौ लिखो और उसका क्रॉस मल्टीप्लीकेशन सात के साथ, सात के ऊपर लिखना है तो सात लिखो और सात का क्रॉस मल्टीप्लीकेशन आठ के साथ, सात से आपका सात खत्म। नौ रुपए के सामान को आठ रुपए में बेचते हो, कितने का डिस्काउंट, तो एक का, कितने के ऊपर, नौ के ऊपर। एक बटे नौ कितना होता है, तो एक बटे नौ ग्यारह सही एक बटे नौ प्रतिशत होता है। समझ में आ गया मेरे भाई? तो सी फॉर, ठीक है, सी फॉर क्या होगा बता दो जल्दी से। सी फॉर चलो इंस्पेक्टर बने। बहुत शानदार भाई साहब, बहुत शानदार। उसी तरीके से मान लीजिए कि मैं आपको यह बोलूं कि पहला डिस्काउंट का रेशियो सत्रह अनुपात सोलह का है, दूसरा डिस्काउंट कितना होगा कि टोटल जो डिस्काउंट होगा वो हो जाएगा हमारा सोलह, दूसरा सोलह अनुपात पंद्रह हो जाएगा मान लो। तो ऐसे केस में आप सवाल को कैसे बनाएंगे, या सिंपल डेटा अगर मैं आपको दे दूं मान लो, ठीक है, सिंपल डेटा मैं आपको बोल दूं कि पहला डिस्काउंट पांच से चार का था, ठीक है, टोटल जो डिस्काउंट हो जाएगा वो हमारा हो जाएगा कितना, नौ से यहां पर, ठीक है, नौ से हम मान लो यहां पर कह देते हैं चार का। पहला डिस्काउंट पांच से चार, टोटल का रेशियो नौ से चार, तो बता दो दूसरा कितने का होगा। मैंने क्या कहा आपको, बहुत सिंपल है, आराम से यहां पर लिखो। देखो नौ के ऊपर लिखना है तो नाइन इंटू फोर, क्या लिखेंगे, नाइन इंटू फोर, और चार के ऊपर लिखना है तो फोर इंटू फाइव, ठीक। चार से हमारा चार कट गया, नौ के सामान को पांच में बेच रहे हो, कितने का डिस्काउंट, चार का, कितने के ऊपर, नौ के ऊपर, तो चार बटे नौ, और चार बटे नौ कितना होता है, चौवालीस सही चार बटे नौ परसेंट हमारा आंसर रहेगा। तो यही सवाल अगर मान लो तीन केसेस में लगा दिया जाए और तीन केसेस में अगर बोला जाए तो कैसे करोगे। जैसे मानो मैंने कहा पहला डिस्काउंट देखो, मैंने कहा पहला डिस्काउंट दस परसेंट का है, दूसरा डिस्काउंट साढ़े बारह परसेंट का है, तीसरा डिस्काउंट एक परसेंट का है, और जो टोटल डिस्काउंट है वो मान लो पचास परसेंट का है। कैसे बनाओगे सवाल, कैसे बनाओगे बताओ जल्दी से।
ठीक है, दस परसेंट पहला, दूसरा साढ़े बारह, तीसरा एक्स, टोटल पचास कितने का होगा? क्या बोलोगे? बोलोगे सर देखो बात ऐसी है, डिस्काउंट निकलता है मार्केट प्राइस और सेलिंग प्राइस के रेशियो से। पहला डिस्काउंट की बात करें दस परसेंट का, यानी दस रुपए के सामान को कितने में बेचेंगे? नौ में। दूसरा डिस्काउंट साढ़े बारह मतलब आठ रुपए के सामान को कितने में बेचेंगे? सात में। तीसरा डिस्काउंट का कोई जिक्र ही नहीं है और टोटल बोला गया है पचास परसेंट यानी दो रुपए के सामान को कितने में? एक में। सबका रेशियो लिख दिया, पहला लिख दिया, दूसरा लिख दिया, टोटल लिख दिया। अब तीसरे का मान पता करना है। कैसे तीसरे का मान पता करोगे? एकदम सिंपल है, दो के ऊपर मान लिखना है तो दो लिखो और इधर के दोनों मानों को लिखो, यानी two into seven into nine. और यहां पर एक के ऊपर मान लिखना है तो one into eight into ten. क्या लिखेंगे? One into eight into ten. मुझे बताओ यहां पर यह मान कितने के बराबर है? दो से काट दो, कितनी बार में? चार बार में कटेगा। नौ सते तिरसठ और दस चौके चालीस। तिरसठ का सामान आप चालीस में बेच रहे हैं, कितने का डिस्काउंट देंगे बताइए? तिरसठ का सामान चालीस में, आप बोलेंगे सर तेईस का डिस्काउंट है, कितने के ऊपर? तिरसठ के ऊपर। तेईस बटे तिरसठ इंटू सौ, आप यहां प्रतिशत में जब कैलकुलेट करेंगे वैल्यू आएगी और आपका आंसर आ जाएगा। तो हिडन कंसेप्ट ये हमें समझना था, एक रेशियो आ गया, दो रेशियो आ गया, टोटल आ गया, तो तीसरे का कैसे लिखते हैं, बस ये समझ में आ गया तो सवाल हमारा क्लियर है। अब अगला सवाल देखो, बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, तीन स्टार दे दो इस सवाल को, और ये आपके पेपर में पूछा गया है। सवाल में क्या बोला गया है? बोला गया है देखो दो सक्सेसिव डिस्काउंट दिया गया, हर डिस्काउंट की वैल्यू एक्स परसेंट है, ठीक है, और टोटल जो डिस्काउंट आया है उसकी वैल्यू इतनी है। आपसे बोला गया है अगर मार्केट प्राइस तुम्हारा इतना है तो एक्स का मान बता दो, एक्स का मान कितने का होगा, एक्स का मान बता दो कितना होगा। सर क्या यहां से पढ़ने के बाद cgl निकल जाएगा? अरे cgl का यूपीएससी का प्री भी निकाल दोगे, चिंता काहे कर रहे हो। सीसेट में मैथ का जितना आता है ना, जो ssc का सिलेबस है, जो बैंकिंग का है, वो सब निकल जाएगा, परेशान ना हो, ठीक है। जितना पढ़ा रहे हैं foundation batch में उतना अच्छे से पढ़ते जाओ, कोई दिक्कत की बात नहीं आएगी मेरे भाई, ठीक है, बिल्कुल मन लगाकर पढ़ते जाइए। बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे ताकि डेली क्लास का नोटिफिकेशन मिले। रोज सुबह में अनिल सर की जो है वोकैबुलरी की क्लास चलती है, उसको जरूर अटेंड किया करो, बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, इस बात का ध्यान रखो। एक एक वर्ड को काफी अच्छे तरीके से क्लियर करवाते हैं। उसी तरीके से शाम में उनकी ग्रामर की क्लास चलती है शाम सात बजे, वो भी सेशन अटेंड किया करो। एक एक रूल्स को काफी अच्छे तरीके से आपको एक्सप्लेन किया जा रहा है। और रीजनिंग में तो कुछ कहना ही नहीं है हमारे रीजनिंग गुरु का, ठीक है। जो अप्रोच है उनका सवालों को लेकर, जो उनका एक्सपीरियंस है, खतरनाक है बिल्कुल, ठीक है। तो आपको यहाँ कंप्लीट पैकेज rankers gurukul पे मिल रहा है फ्री ऑफ कॉस्ट में यूट्यूब पे, तो इसका जरूर फायदा उठाया करिए आप, ठीक है। चलो आ जाओ यहाँ पे। तो बड़ा सिंपल सा सवाल बोला गया, बोला गया देखो दो डिस्काउंट देते हो और दो डिस्काउंट जो है वो किसके बराबर आता है, दो सौ उनसठ दशमलव दो के। मार्केट प्राइस सात सौ बीस रुपए है, तो एक्स का मान कितना होगा।
ठीक है, स्लो करिए। विजय जो है वो बोलते हैं सर स्लो करिए, ठीक है भैया स्लो करते हैं। कुछ बच्चे जो है वो कह रहे थे कि सर लेवल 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 बढ़ाओ, तो उन बच्चों के लिए खासकर एकदम जहर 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 भी लेकर आए हैं, ठीक है, जिनको एकदम जहर चाहिए तो वो जहर भी यहाँ मिलेगा आपको, ठीक। क्योंकि बहुत बच्चों का ऐसा भी कमेंट आता है थोड़ा टफ करिए थोड़ा टफ करिए, तो ऐसे बच्चों के लिए यहाँ पर हमारे पास टफ भी सवाल है, ठीक है। लेकिन बेटा टफ तब लगा पाओगे ना जब यहाँ पर आपके कंसेप्ट क्लियर होंगे। तो मेरे भाई थोड़ा कंसेप्ट पे क्लैरिटी पे काम करते हैं, तब टफ का भी मजा आएगा, ठीक है। हाँ, ये क्लास डेली नहीं होती है, डेली होती है, बस कुछ लोगों ने थोड़ा परेशान किया तो हम लोगों ने भी कुछ लोगों को परेशान कर दिया। चिंता करने की कोई बात नहीं है, क्लासेस डेली चला करेंगे, आप परेशान ना हो, एंजॉय करके पढ़ाई करिए। चलिए सवाल को देखिए क्या बोला गया है। दो डिस्काउंट दिया गया है और दोनों डिस्काउंट की जो टोटल वैल्यू है वो कितनी है, दो सौ उनसठ दशमलव दो। मार्केट प्राइस कितना है तो सात सौ बीस रुपए है। आपसे एक्स का मान पूछा गया है। देखो मेरे भाई, अब एक बात को समझना है, यहाँ पे आपको डिस्काउंट निकालना है तो आपको किन चीजों का अनुपात का पता होना जरूरी है। तो आप बोलेंगे सर डिस्काउंट निकालना है तो मार्केट प्राइस और सेलिंग प्राइस, ये दो चीजों का हमें पता होना जरूरी है। तो आप बोलेंगे ठीक है सर, मार्केट प्राइस देखिए तो मार्केट प्राइस कितना है, तो मार्केट प्राइस सात सौ बीस रुपए है। और सेलिंग प्राइस की अगर हम बात करें तो सोचो सात सौ बीस रुपए का कोई सामान है, उसमें इतना डिस्काउंट है, तो इसको घटा दोगे तो तुम्हारा क्या आ जाएगा, इसको घटा दोगे तो सेलिंग प्राइस आ जाएगा। अब बहुत बच्चे घटाने में अपना बहुत व्यर्थ समय बर्बाद करते हैं, ऐसे नहीं घटाना होता। आप एक काम करो, इसको दो सौ साठ समझ लीजिए, आप इसको दो सौ साठ समझ लो, तो सात सौ बीस में से आप दो सौ साठ को घटाओगे तो कितना आएगा बताओ, चार सौ साठ आएगा कि नहीं आएगा बताओ, कितना आएगा, चार सौ साठ। लेकिन आपने इसमें पॉइंट एट ज्यादा घटा दिया है, तो अब चार सौ साठ में पॉइंट एट जोड़ दो तो क्या हो जाएगा, आप बोलोगे सर चार सौ साठ दशमलव आठ आ जाएगा। जब आप इसको इसमें घटाएंगे तो चार सौ साठ दशमलव आठ आ जाएगा। ये आपका मार्केट प्राइस है, ये आपका सेलिंग प्राइस है। आपको क्या करना है, आपको डिस्काउंट की वैल्यू बतानी है। अब डिस्काउंट की वैल्यू बतानी है तो कैसे करोगे, तो इनका अनुपात लोगे, दस से गुना करोगे तो ये बहत्तर सौ हो जाएगा और दस से गुना करोगे तो इसका दशमलव हट जाएगा, छियालीस जीरो आठ हो जाएगा। अब इसको अगर काटोगे तो मानो नौ से काटते हो, छह चार दस चार अठारह, नौ से काटोगे, ठीक है, तो नौ से काटोगे, एक काम करो, नौ से काटने से बेहतर है किससे, चलो नौ से काट लो, तो नौ से काटोगे तो आपका आठ से काटो, आठ से काटोगे तो ये आपका नौ सौ हो जाएगा और आठ से काटोगे तो आठ पच्चीस चालीस, आठ सते छप्पन, ठीक है, और आठ छक अड़तालीस हो जाएगा। आप खुद मुझे बताओ ये जो रेशियो आया है ये कितने डिस्काउंट के बाद आया है, तो आप बोलेंगे सर दो डिस्काउंट के बाद आया है। जब दो डिस्काउंट के बाद ये रेशियो होता है तो डिस्काउंट कैसे निकालते हैं, तो आप बोलेंगे सर जब दो डिस्काउंट के बाद ये रेशियो आएगा तो डिस्काउंट निकालने के लिए इनका हम रूट करेंगे। तीस यहाँ पर आ जाएगा, इसका रूट और इसका रूट करोगे तो कितना आ जाएगा, चौबीस आ जाएगा। तीस रुपए के सामान को चौबीस रुपए में बेच रहे हो, कितने का डिस्काउंट दे रहे हो, छह का, कितने के ऊपर, तीस के ऊपर, तो छह बटे तीस इंटू क्या करोगे, सौ करोगे। छह से काटो पांच बार में, पांच से काटोगे बीस बार में, तो बीस परसेंट जो होगा वो क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। इतना स्पीड हमारा ठीक है, बता दो यहाँ पर। ठीक, पांचाल कहते हैं sir today is my birthday. बहुत अच्छी बात है पांचाल, हमारे तरफ से और हमारी टीम के तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं आपको आपके जन्मदिन की। आराम से सरकारी नौकरी ले, ठीक है, घूमे, देश की सेवा करें और जो आपके सपने हैं जहां जहां पर घूमने के वहां पर जाएं शौक से, ठीक है। चलिए, मन में तो लड्डू फूट रहे होंगे यहाँ पे सरकारी नौकरी के मन में। चलो सवाल देखो, सवाल क्या बोला गया है? बोला गया है किसी वस्तु को छह सौ बारह रुपए में बेचते हो, पच्चीस परसेंट और एक्स परसेंट का डिस्काउंट देते हो, मार्केट प्राइस नौ सौ साठ रुपए है, तो एक्स का मान कितना होगा बता दो। पीडीएफ हमारे टेलीग्राम से मिलेगी, पीडीएफ के लिए टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना। बड़ा बेहतरीन और खूबसूरत प्रश्न है यहाँ पर, बताओ जल्दी से कि भाई मेरे किसी वस्तु का विक्रय मूल्य छह सौ बारह रुपए, उस वस्तु का जो है यहाँ पर अंकित मूल्य नौ सौ साठ रुपए, पहला बट्टा पच्चीस परसेंट का, दूसरा बट्टा एक्स परसेंट का, तो वैल्यू बताएंगे कितना होगा। कितनी बार बताएं तुम्हें, बताओ कितनी बार बताएं यहाँ पे कि अगर कोई भी सामान का मुझे विक्रय मूल्य पता करना है या फिर हमारा बट्टा पता करना है तो हमें अंकित मूल्य का और विक्रय मूल्य का अनुपात पता होना जरूरी है। जैसे इस सवाल में देखो आप क्या बोलोगे, बोलोगे सर बात ऐसी है, देखो यहाँ मार्केट प्राइस को लिखेंगे और यहाँ पर सेलिंग प्राइस को लिखेंगे, ठीक है। पहला वाला यहाँ पर हम मार्केट प्राइस को देखते हैं तो बोलते हैं कि देखो पच्चीस परसेंट का डिस्काउंट है, यानी चार रुपए के सामान को तीन रुपए में बेचा गया है, ये हमारा डिस्काउंट नंबर वन है। उसके बाद हम बात करेंगे डिस्काउंट नंबर टू की, जिसके बारे में कोई जिक्र नहीं है। और फाइनल रेशियो क्या है, तो फाइनल में नौ सौ साठ रुपए का सामान है तो मार्केट प्राइस के नीचे नौ सौ साठ लिखेंगे, ठीक है। और सेलिंग प्राइस कितना है तो छह सौ बारह रुपए है, तो यहां पर हम छह सौ बारह लिखेंगे। समझ में आ गया मेरी बात को, ठीक है। कोई समस्या की बात, आपका एग्जामिनर पहला डिस्काउंट देगा, पहला लिख दो, दूसरा गायब करेगा, कर लेने दो उसको गायब, और मार्केट और सेलिंग लिखेगा, मार्केट सेलिंग लिख दो, दूसरा इनके अनुपात से निकाल लेना, बस कोई दिक्कत की बात नहीं। आप छह से काटोगे तो बोलोगे सर छह से एक सौ साठ बार में कटेगा, और छह से ये कितनी बार में कटेगा, एक सौ दो बार में। आगे और इसको काटेंगे, यहाँ पर मान लो चलो चार से काटते हैं, चार से नहीं कटेगा, दो से काटेंगे तो अस्सी बार में, दो से काटेंगे तो इक्यावन बार में, यानी यहां पर अस्सी अनुपात इक्यावन आ चुका है, ठीक है। तो हमें पता है डिस्काउंट टू की वैल्यू लिखनी है तो क्या लिखेंगे, अस्सी और इंटू कितना आएगा, अस्सी इंटू तीन। उसी तरीके से इसके ऊपर मान लिखना है तो क्या लिखेंगे, इक्यावन इंटू कितना आ जाएगा, इक्यावन इंटू चार आ जाएगा। समझ में आ गया मेरा बात? कहीं पर कोई भी कैलकुलेशन नहीं है, आप इस बात को समझिए। चार से काटेंगे तो बीस बार में और तीन से काटेंगे तो सत्ताईस बार में, ठीक है, सॉरी तीन से काटेंगे तो तीन दूनी सत्रह बार में, तीन से काटेंगे तो कितनी बार में, तीन से काटेंगे सत्रह बार में। अब बीस रुपए के सामान को आप सत्रह रुपए में बेच रहे हैं, कितने का डिस्काउंट दे रहे हैं, तीन रुपए का। तीन रुपए का डिस्काउंट आप बीस रुपए के ऊपर दे रहे हैं। जब आप सौ में इसका प्रतिशत मान निकालेंगे तो आपका प्रतिशत मान कितना आएगा, पंद्रह परसेंट आएगा आपका करेक्ट आंसर।
ठीक है, कितना आएगा मेरे भाई? पंद्रह परसेंट आएगा। बड़ा ही साधारण तरीके से इसका आंसर आएगा। तो ऐसे सवाल आपके पेपर में बहुत ज्यादा ट्रेंडिंग में है जो पूछे जा रहे हैं। अब आपका एग्जामिनर क्या करेगा, अब आपका एग्जामिनर थोड़ा सा लेवल को बढ़ाएगा और सवाल को थोड़ा सा कैलकुलेटिव देगा। कंसेप्ट वही रहेगा लेकिन बस सवाल का पूछने का जो अंदाज है वो अंदाज थोड़ा सा नया कर देगा, वो सवाल को थोड़ा सा कैलकुलेटिव कर देगा। और यहीं पर एक बच्चा लपेटे में आ जाता है, देखते हुए सवाल को, आसान सवाल को भी वो बेचारा गलत कर बैठता है, जिसमें उसके नादानी की कोई गलती नहीं है। क्या बोलता है एग्जामिनर? बोलता है कि देखो, एक वस्तु का जो चिन्हित मूल्य है वो पंद्रह सौ रुपए है, ठीक है, तुम दो डिस्काउंट देते हो और प्रत्येक डिस्काउंट एक्स परसेंट का होता है, तो वो प्रत्येक डिस्काउंट जो है यहाँ पर, ठीक है, Discount each of X percent on the market price is equal to a single discount of इतना। दो जो डिस्काउंट देते हैं आप यहाँ पर दो बट्टा देते हैं और प्रत्येक जो है टोटल बट्टा हमारा पाँच सौ सतासी दशमलव चार के बराबर आता है। बोला जाता है वस्तु का विक्रय मूल्य क्या होगा अगर दो बट्टे के जगह पर एक बट्टा दोगे तो। हम ऐसे समझते हैं, मान लो यहाँ पर, ठीक है, हम ऐसे समझते हैं मान लो यहाँ पर कि मेरे पास कोई वस्तु है, उस वस्तु की कीमत कितनी है, पंद्रह सौ रुपए है। मैं जाता हूँ दुकान में, ठीक है, और वहां पर क्या होता है, मुझे दो बट्टा दिया जाता है, दो अलग अलग एक्स और एक्स के डिस्काउंट दिए जाते हैं और दोनों डिस्काउंट जब मैं देखता हूं तो उनका मान इतना होता है। हमसे कहता है कि सोचो अगर तुमको दो बट्टा ना देके एक बट्टा दिए गए रहते तो तुम उस सामान को जो है कितने में खरीद के लेके आते या दुकानदार का सेलिंग प्राइस कितना होता। इस कंसेप्ट को हाई लेवल में जब आप जाएंगे, थोड़ा सा बैंकिंग में जाएंगे, थोड़ा कैट लेवल में जाएंगे, तो क्या होगा, यहां पर आपको ऐसे ही सामान दिया जाएगा कि कोई वस्तु की कीमत पंद्रह सौ रुपए है, तीन डिस्काउंट का मान आपको दे दिया जाएगा और तब वहां बोला जाएगा कि अगर तीन के जगह पे एक डिस्काउंट देते तो कितने में बेचते, तीन के जगह पे दो डिस्काउंट देते तो कितने में बेचते। इसी तरीके से आपको यहाँ पर फिर सेम तरीके से कोई ना कोई मार्केट प्राइस दे दिया जाएगा और चार डिस्काउंट के बाद उस चारों डिस्काउंट का टोटल मान दे दिया जाएगा। बोला जाएगा अगर एक डिस्काउंट दे रहे हो तो कितने में बेचोगे, दो दे रहे हो तो कितने में बेचोगे, तीन दे रहे हो तो कितने में बेचोगे। तो यकीन मानिए आपका आज एक ऐसे फॉर्मूला से रूबरू होने वाला है जो पूरी दुनिया के पूरी दुनिया के किसी किताब, किसी वीडियो, किसी पर कहीं पर कोई चैनल में नहीं है। क्यों? क्योंकि इसको मैंने खुद ही डेवलप किया है और इसका कॉपीराइट खुद मेरा है, ठीक है, कोई लगा नहीं सकता है इस पे कॉपीराइट, इस बात को ध्यान दो। चैलेंज है पूरे यूट्यूब पे कि ये जो कंसेप्ट आपको बताने जा रहा हूं, इस कंसेप्ट पे पूरे यूट्यूब में आपको कोई सवाल नहीं मिलेगा और जो मेरा फॉर्मूला होगा, जो मेरा तरीका होगा बनाने का, वैसा तरीका कहीं नहीं मिलेगा कि एक लाइन में आप सवाल को <coughs> हल कर पाएंगे।
माफ करेंगे। तो अब सवाल को देखिए, इसी तरीके से ये एक हाई लेवल का प्रश्न है जहां पर कहा गया है कि एक वस्तु की चिन्हित कीमत छह हजार रुपए है, चिन्हित मूल्य पर प्रत्येक एक्स परसेंट पर चार क्रमिक छूट, चार डिस्काउंट दे दिए गए हैं और बोला गया कि चारों डिस्काउंट इतने के बराबर है। यदि यहां पर छूट क्या होगी यदि चिन्हित मूल्य पर केवल एक्स परसेंट के तीन छूट दिए गए होते। देख रहे हो सवाल कितना भयंकर है, अगले को बनाते बनाते एक साल लग जाएंगे, लेकिन तरीका पता होगा तो एक साल नहीं लगेगा। अब देखो सवाल कैसे बनाते हैं, इस बात को समझो। जब आपको दो डिस्काउंट दे दिया जाता है और उसके बाद कहा जाता है नहीं नहीं दो मत दो, एक डिस्काउंट दोगे तो कितने में बेचोगे, तो इसके पहले एक छोटा सा कंसेप्ट, हिडन कंसेप्ट आपको जानना पड़ेगा। उदाहरण के तौर पे जैसे मान लीजिए मैंने कहा सौ रुपए का कोई सामान था और यहाँ पर जो है इसके ऊपर हमने एक्स परसेंट और एक्स परसेंट का दो डिस्काउंट दिया, ठीक है, कितने का डिस्काउंट दिया, दो डिस्काउंट का दिया, और आप ऐसे कह सकते हैं कि डिस्काउंट जो है वो हमारा उन्नीस रुपए का है। अगर हम दो डिस्काउंट ना देकर एक ही डिस्काउंट देते तो हम उसको कितने में बेचते, हमारा सेलिंग प्राइस कितने का होता। तो हम कैसे बनाएंगे ऐसे सवालों को, एक बहुत ही शानदार मेथड है, सीधा नोट करेंगे। सेलिंग प्राइस बराबर Market price into market price into और यहां पर ब्रैकेट में लगा देंगे क्या, root under selling price upon market price. अब बोलोगे सर ये लिखे तो आप क्या लिखे, तनी हमको एक्सप्लेन करिए, तनिक बताइए गुरुजी ये आप क्या लिख दिए। तो देखो आपको क्या निकालना है, विक्रय मूल्य निकालना है। विक्रय मूल्य निकालने के लिए क्या करते हैं, तो मार्केट प्राइस को डिस्काउंट के साथ गुना करते हैं। मार्केट प्राइस तो आप लिखेंगे ही लिखेंगे, और डिस्काउंट कैसे निकालते हैं, तो सोचो दो डिस्काउंट के बाद ये वैल्यू सौ रुपए में उन्नीस रुपया का डिस्काउंट, यानी ये कितने का बन जाएगा, इक्यासी का बन जाएगा। सौ में उन्नीस का बट्टा मिलेगा तो इक्यासी का। अगर दो डिस्काउंट के बाद इसकी हालात ये हैं तो दो डिस्काउंट से एक पर कैसे आते हैं, रूट लगाकर। अगर तीन दिया गया होता तो क्यूब रूट लगाते, चार दिया गया होता तो वन फोर्थ पावर करते। मेरी बात को समझे या नहीं समझे? तो कैसे बनाओगे, साफ बोलोगे देखो सेलिंग प्राइस निकालना है, वस्तु का मार्केट प्राइस कितना है, तो बोलोगे सर सौ रुपया है, ठीक है। सेलिंग प्राइस कितना है बता दो तो इक्यासी है, और मार्केट प्राइस कितना है सौ है, रूट लगा दो यहां पर, बात खत्म। तो बोलोगे सर सौ इंटू कितना, नौ बटे दस, यानी अगर हम सिर्फ एक डिस्काउंट देते तो नब्बे रुपए में उस सामान को बेचते। इससे फायदा पता है क्या हुआ, इससे फायदा ये हुआ कि हमें डिस्काउंट की वैल्यू निकालने की आवश्यकता ही नहीं पड़ी, हमें रेट भी निकालने की जरूरत नहीं पड़ा कि रेट कितना है और कितना नहीं है, बिना रेट निकाले सवाल को लेकर हम आ गए। समझ में आ रहा है? उसी तरीके से हमारा एग्जामिनर कहता है पंद्रह सौ रुपए का सामान है और आप इसको इतने में बेचते हैं, सॉरी इतने का डिस्काउंट है, अगर दो के जगह पर एक डिस्काउंट दोगे तो क्या होगा। सीधा का सीधा एग्जामिनर को बोलना ले भाई फॉर्मूला लिख, सेलिंग प्राइस बराबर मार्केट प्राइस इंटू दो डिस्काउंट दिया गया है ना तो रूट लगाएंगे, तीन दिया गया होता तो क्यूब रूट लगाते हैं, और यहां पर सेलिंग प्राइस अपॉन क्या लिख देंगे, मार्केट प्राइस। मार्केट प्राइस कितना है तो बोलोगे सर पंद्रह सौ रुपया।
ठीक है, सेलिंग प्राइस कितना होगा, पंद्रह सौ में से पांच सौ सत्तासी को घटा दो, पंद्रह सौ में से पांच चला गया हजार, हजार में से सत्तासी को घटाओ कितना आएगा बताओ जल्दी से, नौ सौ कितना आ जाएगा, नौ सौ बारह दशमलव छह, नौ सौ बारह दशमलव कितना हो जाएगा मेरे भाई, छह हो जाएगा। और बट्टे में मार्केट प्राइस कितना है तो पंद्रह सौ है। अब इसका रूट निकालना है, रूट कैसे निकालोगे, बड़ा सरल आसान सवाल है, कोई दिक्कत की बात नहीं। जब भी दशमलव आए तो दस से ऊपर नीचे गुना कर दो या दशमलव को हटा दो। दशमलव आपका यहां से हट चुका है, इस बात का ध्यान रखें, दशमलव आपका गायब हो चुका है, दस से गुना करने पे ऊपर का दशमलव गायब। अब ये पंद्रह हजार दिख रहा है, पंद्रह हजार को हम जो है पच्चीस सौ के अनुपात में कन्वर्ट कर सकते हैं। पच्चीस सौ लेकर आएंगे तो उसका रूट निकाल पाएंगे। इसको छह से ऊपर नीचे भाग करो, छह से ऊपर नीचे भाग करोगे तो क्या आएगा, छह से भाग करोगे छह कम छह इकतीस पंद्रह, ठीक है, छह पचे तीस हो जाएगा, ठीक है, पंद्रह छक नब्बे, छह दूनी बारह, पंद्रह सौ इक्कीस, और बट्टे में कितना आएगा तो बट्टे में आ जाएगा आपका पच्चीस सौ, और इसका करना है हमें रूट, तो पंद्रह सौ का मान पंद्रह सौ आ जाएगा। पंद्रह सौ इक्कीस का रूट करोगे तो कितना आएगा, थर्टी नाइन आ जाएगा, और पच्चीस सौ का रूट करोगे तो पचास आएगा, जीरो से जीरो खत्म, पचास से काटोगे तीस बार में, यानी ये ग्यारह सौ सत्तर जो होगा वो क्या होगा, सीधा का सीधा मान होगा, ऑप्शन नंबर सी। यानी अगर हम दो डिस्काउंट के जगह पर एक डिस्काउंट देते हैं तो कितने में बेच पाएंगे, तो सेलिंग प्राइस बराबर market price into root under S P upon M P, formula लगाओ और आंसर पाओ। अब देखो इस वीडियो या इस क्वेश्चन के सॉल्यूशन के बाद बहुत ऐसे टीचर्स होंगे जो यहाँ से चेपना शुरू कर देंगे, बहुत लोग होंगे अपने यूट्यूब पर जो ये फॉर्मूला को चिपकाएंगे और आपको बताना शुरू करेंगे। तो कोई बात नहीं, बताने दो, बच्चों का भला होना चाहिए बस। समझ में आ रहा है? ठीक है, चलो आ जाओ उसी लेवल पर एक और क्वेश्चन खुद मैंने तैयार किया है, जिसके ऑप्शन मैंने खुद सेट किए हैं यहाँ पर आप लोगों के लिए, ताकि वो कंसेप्ट को बता सकें कि अगर किसी वस्तु का कीमत अड़तालीस सौ रुपए है और तीन डिस्काउंट दिया गया है, कितने का दिया गया है, एक्स परसेंट का दिया गया है, तीनों डिस्काउंट की जो कीमत है वो चौंतीस सौ इक्यासी दशमलव आठ रुपए है, तो बताओ सेलिंग प्राइस क्या होगी अगर हम दो डिस्काउंट दे तो। अगर हम कितना डिस्काउंट दे, दो डिस्काउंट दे तो सेलिंग प्राइस क्या होगा, समझो भौकाल कंसेप्ट बिल्कुल। मतलब अगर हम इसको थोड़ा आसान डेटा पे समझाते हैं तो तुम समझो सवाल में क्या बोला गया है। बोला गया है कि हजार रुपए का कोई आइटम था, ठीक है, आप उस पे तीन डिस्काउंट दिए, एक्स परसेंट का, एक्स परसेंट का, एक्स परसेंट का, ठीक है, आप उस पे तीन डिस्काउंट दिए, कितने का दिए तो X percent, X percent, X percent, ठीक। अब देखो यहां पर एक्स परसेंट का डिस्काउंट दिए, एक मिनट जो है रुक जाएंगे, ठीक है, एक बार जो है डेटा सेट कर लें।
और तीनों डिस्काउंट जो है उसकी वैल्यू कितनी है, दो सौ इकहत्तर है। कितना है, दो सौ इकहत्तर है। तो आपसे बोला जाएगा कि भाई अगर तीन डिस्काउंट ना देके आप एक डिस्काउंट देते तो कितने में बेचते, दो डिस्काउंट देते तो कितने में बेचते, ये सवाल हमसे पूछा जाता। तो मैं बार बार आपको कह रहा हूं कि देखो मेरी बात को समझो, हजार रुपए का सामान था, उस पर दो सौ इकहत्तर रुपया का डिस्काउंट था, हजार में से दो सौ इकहत्तर घटा दो तो कितना आएगा, तो बोलोगे सर सात सौ उनतीस आएगा। कितना आएगा मेरे भाई, तो सात सौ उनतीस आएगा। ये सात सौ उनतीस क्या है, तो बोलोगे सर सेलिंग प्राइस है। ठीक है, अब मेरी बात को समझना, मैंने आपको कहा कि यदि एक डिस्काउंट दिया जाए तो कितने का बिकेगा, दो दिया जाए तो कितने का बिकेगा, और तीन दिया जाए तो बता ही दिया गया है सात सौ उनतीस का। तो सबसे पहले मैं बात करता हूं कि अगर मुझे एक डिस्काउंट देना होगा तो कैसे मैं कितने में बेचूंगा। एक लाइन में आंसर, सेलिंग प्राइस बराबर मार्केट प्राइस और गुना करेंगे। पहले एक बात बताओ, कितने डिस्काउंट दिए गए हैं, तो बोलोगे सर तीन डिस्काउंट दिया गया है, तीन बट्टा तीन से एक पर आने के लिए क्या करते हैं, तो बोलते हैं सर क्यूब रूट लगाते हैं। क्या करते हैं, तो क्यूब रूट लगाते हैं, तो क्यूब रूट लगाएंगे और बट्टे में selling price upon market price. अब असल में हमने क्या किया है, मेरी बात को समझिएगा, हम वस्तु का विक्रय मूल्य निकाल रहे हैं। विक्रय मूल्य निकालने के लिए मार्केट प्राइस को उसके मल्टीप्लाइंग फैक्टर के साथ गुना करना पड़ेगा, और मल्टीप्लाइंग फैक्टर कैसे आएगा, तो सेलिंग प्राइस और मार्केट प्राइस का क्यूब रूट लेकर। मार्केट प्राइस कितना गया है, तो हजार रुपए दिया गया है, और यहां पर सेलिंग प्राइस कितना है, तो सात सौ उनतीस है, और बट्टे में कितना है, हजार है। यहां पर क्यूब रूट लगाओ, यहां पर सात सौ उनतीस किसका क्यूब होता है बता दो जल्दी से, तो बोलोगे सर नौ का होता है, तो हजार इंटू नौ और बट्टे में दस, जीरो से जीरो खत्म, कितना आ जाएगा, तो नौ सौ आ जाएगा। लेकिन ये तब आंसर दोगे जब तुम्हारा एग्जामिनर ये पूछेगा कि एक डिस्काउंट देने पर वो वस्तु कितने की बिकेगी। लेकिन एक गोल्डन कंसेप्ट आपको बता रहे हैं, बिल्कुल golden concept, mother of all concept आपको बता रहा हूं मैं, इस बात को ध्यान रखो कि बिना सवाल में रेट निकाले भी आप सवाल का आंसर दे सकते हो। अब एग्जामिनर की बुद्धि फिरी और उसने आपसे कहा कि अब आपको एक डिस्काउंट पे सामान को नहीं बेचना, अब आपको दो डिस्काउंट पे सामान को बेचना है, आप कितने पे बेचोगे। आप सेम तरीके से बोलोगे सेलिंग प्राइस जब दो डिस्काउंट दिया जाएगा बराबर होगा मार्केट प्राइस को गुना करेंगे। पहले तो डिस्काउंट का रेट पता कर लो, रेट कैसे पता करोगे, तो क्यूब रूट लगाओगे किसका, selling price upon market price का। यहां पर आप तीन डिस्काउंट से एक डिस्काउंट पे आ गए, लेकिन असल में कितना डिस्काउंट देना है, दो देना है। समझना, तीन बट्टे से एक बट्टे पर आ चुके हैं, अब हमें दो बट्टा देना है, यानी हमें क्या करना पड़ेगा, इसका स्क्वायर करना पड़ेगा। मार्केट प्राइस कितना है, तो बोलोगे हजार, तो हजार लिखेंगे, ठीक है। और क्यूब रूट कितना है बताओ जल्दी से, तो बोलोगे सर सात सौ उनतीस बटे हजार, यानी क्यूब रूट सात सौ उनतीस बटे हजार, सात सौ उनतीस बटे हजार कितना आएगा, नौ बटे दस आएगा, यानी हमें नौ बटे दस का क्या करना है, तो नौ बटे दस का स्क्वायर करना है। तो हजार और गुना करोगे नौ का स्क्वायर इक्यासी बटे कितना आ जाएगा सौ, दो जीरो से दो जीरो खत्म, सामान बिकेगा कितने में, आठ सौ दस में। कितने में बिकेगा मेरे भाई? तो आठ सौ दस में। ये रेट हम कैसे लेकर आए? तीन डिस्काउंट से दो डिस्काउंट पर कैसे गए? तो क्यूब रूट किया तो एक पर आ गया और वो दो बार बोला गया है यानी उसका स्क्वायर कर दिया। सात सौ उनतीस बटे हजार का क्यूब रूट नौ बटे दस होता है, स्क्वायर के लिए यहां पर स्क्वायर कर दिया, आंसर आ गया आठ सौ दस। ठीक है, तो अब यहां पर समझेंगे, यहां पर सेम तरीके से क्वेश्चन डिजाइन किया गया है। बोला गया अड़तालीस सौ रुपए का सामान है, तीन डिस्काउंट देने के बाद इतने में बेचा जाता है, तो बताओ यहां पर तो बताओ यहां पर कि यदि दो डिस्काउंट दिया जाता तो वो सामान कितने का बिकता। तो आप क्या बोलते हैं? आप सिंपल बोलते हैं कि देखो भैया मार्केट प्राइस यहां पर सेलिंग प्राइस बताना है, तो सेलिंग प्राइस बराबर मार्केट प्राइस इंटू डिस्काउंट दिया गया है तीन और तीन से लाना है एक पर, तो यहां पर आ जाएगा सेलिंग प्राइस बटे मार्केट प्राइस। ये तीन से आप एक पर आ गए, लेकिन कितना डिस्काउंट, दो डिस्काउंट देकर बताना है कि यदि दो डिस्काउंट के बाद बेचे तो कितने में बिकेगा, तो इसका करेंगे स्क्वायर। एक ऐसा सवाल आपको बता रहा हूं ना जो आपके मेंस में आया हुआ है, ऐसा सवाल आया है और आज ऐसा सवाल मैंने बनाया है, आपका ssc जरूर देगा ये सवाल, इस बात को ध्यान रखो। ठीक है, जरूर देगा ये सवाल, इस बात को ध्यान रखो। बस ये फॉर्मूला मेरा ध्यान रख लिए ना, दो नंबर पक्के कर लोगे अभी इसी वीडियो को देखने के बाद। मार्केट प्राइस कितना है तो बोलोगे सर अड़तालीस सौ। समझ में आ गया। यहां पर क्यूब रूट लगाएंगे भैया, ठीक है। सेलिंग प्राइस कितना, तो अड़तालीस सौ में से जो है आप यहां पर चौंतीस सौ इक्यासी को घटा दो, अड़तालीस सौ में से चौंतीस सौ इक्यासी को घटा दो, नहीं घटा कर, करने आता तो आराम से ऐसे भी घटा सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं। चौंतीस सौ इक्यासी दशमलव आठ जीरो जीरो हो गया, दो हो गया, नौ से एक जो है वो आठ हो गया आपका, नौ से आठ एक हो गया, सात से चार जो है वो तीन हो गया यहाँ पर, और ये खत्म। ठीक है, ये हमारा आ जाएगा तेरह सौ अट्ठारह दशमलव दो। कितना आ जाएगा सेलिंग प्राइस, तेरह सौ अट्ठारह दशमलव यहाँ पर दो आ जाएगा। ठीक है, तेरह सौ अट्ठारह दशमलव कितना आ जाएगा दो, और यहाँ कितना दिया गया है मार्केट प्राइस, तो अड़तालीस सौ दिया गया है। अभी भी क्या ये रेशियो में है, तो बोलेंगे नहीं सर रेशियो में नहीं है। रेशियो में नहीं है तो रेशियो में कैसे करेंगे, तो यहां पर दस से गुना करके करेंगे, इस बात को ध्यान रखो। दस से गुना करोगे तो ऊपर वाला दशमलव यहाँ दो ही रहेगा और यहाँ जीरो हो जाएगा। समझ में आ गया मेरा बात, दस से ऊपर नीचे गुना किया। अब देखो यहां अड़तालीस हजार है, अड़तालीस हजार का क्यूब रूट निकालना है। क्या अड़तालीस हजार किसी का क्यूब रूट होता है? नहीं होता। ठीक है, यहां पर तो समझेंगे। अगर मैं यहां पर इसको लेकर आना चाहता हूं, मुझे छह से भाग करना पड़ेगा ताकि ये आठ हजार बना दे। अब छह से भाग करोगे तो क्या आएगा, छह दूनी बारह, ठीक है, एक ग्यारह आ गया, छह कम एक ग्यारह, अंठावन, ठीक है, छह नवा चौवन हो गया यहाँ पर, और बयालीस छह सते बयालीस, इक्कीस संतानवे बटे कितना आ जाएगा, इक्कीस संतानवे बटे आठ हजार आ जाएगा।
इक्कीस संतानवे बटे कितना आ जाएगा मेरे भाई, आठ हजार आ जाएगा, ठीक है। और इसका क्या करना था हमें, जो है यहाँ पर इसका क्यूब रूट करने के बाद स्क्वायर करना था। तो हम बोलेंगे कि मार्केट प्राइस अड़तालीस हजार है यहाँ पे, इक्कीस संतानवे बटे आठ हजार का क्या करना है, इक्कीस संतानवे बटे आठ हजार का क्यूब रूट करना है। इक्कीस संतानवे किसका क्यूब होता है, सात का, और आठ हजार किसका क्यूब होता है यहाँ पर, तो बीस का होता है, ठीक है। इसका फर्दर हमें क्या करना है, तो फर्दर हमें सॉरी इक्कीस संतानवे सात का नहीं होता है क्यूब यहाँ पे, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, तेरह का होता है, कितने का होता है, तेरह का, और आठ हजार कितने का होता है, बीस का। और फर्दर क्या करना है, स्क्वायर, क्यों, क्योंकि हमें इसी वस्तु को दो डिस्काउंट के बाद बेचना है। तो यहां पर बोलेंगे ठीक है सर, अड़तालीस हजार आ गया, तेरह इंटू तेरह आ गया, और बट्टे में बीस का स्क्वायर चार सौ आ गया, दो जीरो से दो जीरो खत्म, चार से काटेंगे एक सौ बीस बार में, इक्याई के स्थान पे हमारा कितना आ जाएगा, ठीक है, अड़तालीस हजार नहीं है, अड़तालीस हजार नहीं है, अड़तालीस सौ है, अड़तालीस सौ है, यहाँ पर ध्यान दो कितना है, अड़तालीस सौ है। एक सेकंड में आंसर है यहाँ पर, अब आगे आ चुका है अड़तालीस सौ इंटू तेरह इंटू तेरह और पट्टे में कितना करोगे, बीस का स्क्वायर यानी चार सौ, दो जीरो से दो जीरो खत्म, चार से काटोगे बारह बार में, तीन इंटू तीन नौ, नौ इंटू दो अट्ठारह, इक्याई के स्थान पर आठ आएगा, वही करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर जो बी है वो करेक्ट आंसर है। तो हम क्या सीखे, हमने यहाँ पर ये सीखा सवाल में कि अगर हमें मान लो कि टोटल तीन डिस्काउंट हो, तीनों का मान हमें दे दिया गया हो और सवाल में हमसे ये बोला जाए कि तीन के जगह पर तुम दो डिस्काउंट दोगे तो कितने में बेचोगे, तो सेलिंग प्राइस बराबर मार्केट प्राइस, क्यूब रूट करते हैं ताकि तीन से एक का मान आ पाए और स्क्वायर कर देते हैं ताकि दो डिस्काउंट बता पाए। तो यहाँ जो है आपका पूरा टफ लेवल क्वेश्चन एंड होता है। अब थोड़ा आसान आसान सरल सरल सवाल भी कर लेते हैं ताकि मजा आए। तो वीडियो पसंद आ रहा है ना तो लाइक जरूर ठोको मेरे भाई, ठीक है। बहुत लोगों ने कमेंट किया कि तुम हाई लेवल नहीं पढ़ाते सर, आप हाई लेवल नहीं कराते हो। तो बेटा हाई लेवल अगर मेरे भाई मैं आ गया ना तो यूं समझ लो कि लंका लगा दूंगा मैं, लेकिन दिक्कत सबसे बड़ी बात है कि वो हाई लेवल आप झेल पाओगे, ठीक है, क्योंकि इतना कचरा कचरा चीज बहुत बच्चों ने अपने दिमाग में भर रखा है, तो कैसे हम उनको हाई लेवल पढ़ाएं, बेसिक चीजें क्लियर ही नहीं है उनको, भागते रहते हैं जहर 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 के पीछे, तो क्या कराएं हम बताओ पहले, ठीक है, क्या कराए बताओ यहाँ पे। तो सबसे इंपॉर्टेंट है अपने जड़ों को मजबूत करना। अगर जड़ें मजबूत होती है ना तो पेड़ बड़ा ऊपर जाता है, लेकिन अगर जड़ मजबूत नहीं है तो एक आंधी आएगा सब उड़ा के लेके चला जाएगा। इस बात को ध्यान रखो। दो सौ सत्ताईस दो सौ में ऐसे नहीं आए, समझ रहे हो बात को, ठीक है, ऐसे गया नहीं मुंह उठा के और जाके पेपर दे के चला आया और दो सौ सत्ताईस आ गए। भाई कायदे से मेहनत की, पढ़ाई किया, लिखाई किया, एक एक क्वेश्चन लगाए, कैट तक के क्वेश्चन लगाए, जिन सवालों को आपने सपने तक नहीं सोचा होगा उन सवालों को सेकंडों में बनाना सीखा, ठीक है, तब जाके भैया हमारा हुआ है cgl में सिलेक्शन, और तब आए हैं हमारे छह सौ चौवालीस सात सौ में। कुछ बच्चों को लगता है गए थे हम थाली लेके भगवान परोस रहे थे और हमको मिल गया, ठीक है, तो ऐसे नहीं होता भाई। बड़े बड़े टीचर्स भी हैं या बड़े बड़े लोग भी हैं, बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, लेकिन फिर भी सिलेक्शन नहीं ले पाते, यही रीज़न है, मेहनत करनी पड़ती है। एक उस व्यक्ति के लिए बहुत टफ कॉल होता है कि उसने तैयारी भी की है, पेपर भी निकाला है और साथ में आके आपको यहाँ एजुकेशन पे पढ़ा भी रहा है। आप खुद मुझे बताओ, पूरे यूट्यूब में आप ऐसे कितने लोगों को जानते हो जो हर साल टॉपर बनते हैं या अलग अलग साल में टॉपर आते हैं और वो कलम पकड़कर आपको पढ़ाने आते हैं? बहुत कम लोग होते हैं ऐसे। कितने लोगों को आप जानते हैं जो फ्री में एजुकेशन आके यूट्यूब पर दे रहे हैं, जो खुद एक टॉपर भी हैं या पेपर भी क्रैक कर लिया है? ठीक है, हर साल तो हजारों टॉपर निकलते हैं ना भाई, दस हजार की वैकेंसी ऑलमोस्ट आती है, आठ हजार की आती, कितने लोग पढ़ाने आते हैं, कितने अपने कंसेप्ट को आप तक पहुंचाते हैं, आकर शेयर करते हैं? बहुत कम। तो अगर कोई कर रहा है तो अप्रिशिएट that person, ठीक है। कुछ बातें होती हैं जो मुझे आपके लिए जो है वो मुद्दा उठाना पड़ता है, मेरा पर्सनल कोई इंटरेस्ट नहीं होता, ठीक है, इस बात का ध्यान रखिए। अपनी दुकान बहुत जबरदस्त चल रही है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, लोगों की दुकान बंद होने वाली नौबत आ रखी है, ठीक है। आप लोगों का प्यार और सपोर्ट है तो क्या यार, चांद तक चल लेंगे, चलो तो सही, ठीक है। फ्री बैच है भाई, बिल्कुल फ्री बैच है, कोई डेमो नहीं है मेरा, कल कोई बैच नहीं है कि आज मैं आके यूट्यूब पे डेमो मारूंगा, ठीक है। हमें रोज पढ़ाना है भैया यूट्यूब पे और रोज बच्चों को ज्ञान देना है, तो रोज की क्लास जो हमारी चलती है वो साढ़े आठ में चलती है, ठीक। लाइव रहा करो। चलो सवाल देखो क्या बोला गया। बोला गया एक ट्रेडर है जो पच्चीस परसेंट का डिस्काउंट देता है और तीस परसेंट का फायदा कमाता है, लाभ जो है वो कितने का है, नब्बे रुपए का है, तो बताओ डिस्काउंट क्या होगा। अब आप सीखेंगे त्रिमूर्ति कंसेप्ट। त्रिमूर्ति जानते हैं क्या होता है? कितने लोग मूवी देखे हैं त्रिमूर्ति, बताओ थोड़ा कमेंट बॉक्स में बताओ एक बार, त्रिमूर्ति मूवी देखे हो कि नहीं देखे हो? ठीक है, नहीं देखे हो तो देख लेना। अब त्रिमूर्ति मूवी में क्या होता है, यहां पर ऐसे समझ लो कि तीन लोग हैं, तो बस यहां पर डिस्काउंट में भी आप त्रिमूर्ति का कंसेप्ट पढ़ते हैं। और त्रिमूर्ति पता है वो कौन कौन है? जरा गौर से देखो तीनों मूर्ति कौन है। तो पहला मूर्ति है एम पी, एम पी मध्य प्रदेश नहीं, मार्केट प्राइस। दूसरा जो त्रिमूर्ति है वो हम ऐसे कह सकते हैं एस पी, एस पी का मतलब इंस्पेक्टर नहीं, एस पी का मतलब हमारा यहाँ पर आप सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस नहीं, एस पी का मतलब सेलिंग प्राइस। और उसके बाद तीसरा जो है वो है C P, C P Connaught Place नहीं, कॉस्ट प्राइस। समझ गए कि नहीं समझ गए? ये तीन मूर्ति, और ये तीन मूर्ति पे बड़ा बढ़िया बढ़िया आपके पेपर में सवाल पूछा जाता है, ठीक है। त्रिदेव हैं, बिल्कुल त्रिदेव हैं ये। अब देखो जैसा कि मार्केट और सेलिंग का अंतर क्या होता है, तो बोलोगे सर मार्केट और सेलिंग का अंतर डिस्काउंट होता है, और सेलिंग और सी पी का अंतर क्या होता है, सेलिंग और सी पी का अंतर जो है वो प्रॉफिट हो जाता है। तो ये जो त्रिदेव है ना, ये पंचदेव में बदल जाते हैं, इस बात का ध्यान रखिए। कंसेप्ट तो आप त्रिदेव का सीखते हैं लेकिन बदलता ये पंचदेव में है, और एग्जामिनर इसी में आपको पहेली बुझा बुझा के सवाल पूछता है, कैसे बताओगे, ठीक है। तो वही सवाल को समझो। ऐसे केसेस का क्वेश्चन का आंसर कैसे देना होता है, जैसे मान लो यहाँ बोला है कि डिस्काउंट पच्चीस परसेंट का दिया है और फायदा तीस परसेंट का है, तो क्या बोलोगे, पच्चीस परसेंट का डिस्काउंट है तो मार्केट प्राइस आपका पांच का, तो बिकेगा कितने में, चार में। यानी पहला संबंध इन दोनों के बीच में स्थापित होगा मार्केट और सेलिंग में, क्यों? क्योंकि डिस्काउंट का percentage दिया गया है। दूसरा बोला गया है तीस परसेंट का प्रॉफिट। तीस परसेंट का प्रॉफिट का मतलब क्या होता है कि दस रुपए के सामान को हम तेरह रुपए में बेचते हैं। ये दूसरा रिलेशन इन दोनों के बीच में होता है। आप यहां पर जब देखते हैं तो क्या पाते हैं, बोलते हैं यहां पर ससुरा सेलिंग प्राइस चार है और यहां पर तेरह है, ये कैसे संभव है? तो एकदम भेस बदल रहा है जाके, कभी चार हो जाता है कभी तेरह हो जाता है। इसको स्थिर करो, अगर इसको स्थिर नहीं करोगे तो मामला गड़बड़ा जाएगा। तो कैसे इसको स्थिर करोगे? तो इसको स्थिर करने का तरीका होता है रेशियो मेथड से। तेरह के पड़ोसी कोई नहीं है ना, तो तेरह के पड़ोस में तेरह का गुना लगाओ, और चार का पड़ोसी खाली है, रिक्त स्थान खाली है तो भरिए। तो रिक्त स्थान के जगह पर आप जो है इसी लाइन में भरना है, और इस लाइन में इस बक्से के बगल में चार है तो चार भरेंगे, इस लाइन में इस बक्से के बगल में तेरह है तो तेरह भरेंगे। अब गुना करिए, तेरह इंटू पांच पैंसठ आ गया, तेरह चौके बावन आ गया, और दस चौके कितना आ गया, चालीस आ गया। यहां से आपने क्या सीखा? आपने यहां पर यह सीखा कि वस्तु का मार्केट प्राइस पैंसठ रुपए है, सेलिंग प्राइस बावन रुपए है, कॉस्ट प्राइस चालीस रुपए है। इन दोनों का अंतर डिस्काउंट कहलाएगा, इन दोनों का अंतर प्रॉफिट कहलाएगा। यकीन मानिए आपका एग्जामिनर क्या करेगा, डिस्काउंट का मान दे देगा और आपसे मार्केट प्राइस पूछ सकता है, सेलिंग पूछ सकता है, कॉस्ट पूछ सकता है, प्रॉफिट पूछ सकता है, या फिर आपको प्रॉफिट की वैल्यू दे देगा और इसमें से कोई भी चार मान पूछ लेगा। अभी दो दिन पहले जब मैं गुरुकुल में भी पढ़ा रहा था तो भी मैं यही क्वेश्चन उनको बता रहा था वहां पे, इस बात का ध्यान रखो। तो सवाल देखते मुझे ध्यान आ गया। ठीक है, तो बात करते हैं यहां पर किसका मान दिया गया है, तो प्रॉफिट का मान नब्बे रुपए दिया गया है। अब देखो इनका जो, और पूछा किसका मान दिया गया है, डिस्काउंट का। इन दोनों का अंतर कितना है, तो बोलोगे सर तेरह यूनिट, और इन दोनों का अंतर कितने का है बताओ जल्दी से। तो इन दोनों का जो अंतर है वो है हमारा, ठीक है, तेरह चौके बावन, यहाँ पर पच्चीस परसेंट का डिस्काउंट है। पच्चीस परसेंट का कोई बात नहीं, सवाल में जो है यहाँ पर बदल लो, पच्चीस परसेंट का डिस्काउंट है तो पच्चीस परसेंट का डिस्काउंट को आप जो है यहाँ पर बीस परसेंट बदल दो, क्योंकि हम लोगों ने बीस परसेंट लेके बना लिया है। ठीक है, चलो पच्चीस, अगर एक काम करो, यहाँ पर सवाल में कितना दिया गया पच्चीस परसेंट ना, तो रेशियो चार से तीन बदल जाएगा। रेशियो को बदल लो, रेशियो को बदल लो, पच्चीस परसेंट में ये चार से हमारा कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा, और तीस परसेंट पे ये दस से हमारा कितना हो जाएगा, तेरह हो जाएगा। तेरह के बगल में कोई नहीं है, तेरह का गुना तीन के बगल में कोई नहीं है, तीन का गुना बावन से उनतालीस, और ये कितना हो जाएगा तीस यहाँ पे। ठीक है, इन दोनों का अंतर कितने का है, तो इन दोनों का जो अंतर है वो तेरह का है। इन दोनों का अंतर कितने का है, नौ का है। नौ का मान सवाल में नब्बे दिया गया है, तो तेरह का मान कितना होगा, तो नौ का दस गुना नब्बे है, तो तेरह का दस गुना कितना हो जाएगा, एक सौ तीस। ऑप्शन नंबर जो बी है वो करेक्ट आंसर है। ठीक है, अगला सवाल सेम इसी तरीके से देखिए, सवाल में बोला गया है कि एक व्यक्ति अट्ठाईस परसेंट का डिस्काउंट देता है अंकित मूल्य पे, ठीक है, और अभी भी बीस परसेंट का लाभ कमाता है, अगर उसके लाभ का मान इतना है, ठीक है, तो सवाल में बोला गया है on the sale of article, तो उसका कॉस्ट प्राइस कितना होगा, हमसे ये बात बोला गया है।
ठीक है, कॉस्ट प्राइस कितना होगा हमसे ये बात बोला गया है। अब ये सवाल को देखोगे, सवाल को देखने के बाद बोलोगे कि सर देखो डिस्काउंट भी दिया गया, प्रॉफिट का percentage भी दिया गया, गेन भी दिया गया है, तो हमसे सी पी पूछा है। अब बच्चा सोचेगा कि पक्का त्रिदेव कंसेप्ट लगाना है, त्रिमूर्ति कंसेप्ट लगाना है। यहां पर बेचारा वो क्या करेगा, एम पी लिखेगा, फिर उसके बाद एस पी लिखेगा, फिर सी पी लिखेगा। लेकिन मेरे भाई पेपर में थोड़ा सा जो है ना, ये इस बार के cgl का क्वेश्चन है, आप यकीन नहीं करेंगे, cgl दो हज़ार उन्नीस का पूछा हुआ सवाल, लेकिन बच्चा थोड़ा बुद्धि नहीं लगाएगा। अरे ससुरा, जब तुमको देखो ना यहाँ क्या दिया हुआ है, गेन तुमको दिया गया है और प्रॉफिट का परसेंट भी तुमको दिया गया है और तुमसे सी पी पूछा गया है, तो तुम काहे ला डिस्काउंट के चक्कर में पड़ रहे हो। एकदम वो जो है ना क्या बोलते हैं, मंत्रा या कौन थी, ठीक है, जो ध्यान भटकाने आती थी, एकदम वही है वो, समझ लो। डिस्काउंट तुम्हारा ध्यान भटका रहा है, बुलाती है मगर जाने का नहीं, बुलाती है मगर जाने का नहीं। डिस्काउंट को मत देखो, सिर्फ ये देखो जो फायदा हुआ है यानी तीस दशमलव आठ, ये कितने का मान है, तो बोलोगे सर ये प्रॉफिट है यानी बीस परसेंट का मान है। और क्या निकालना है, कॉस्ट प्राइस यानी सौ परसेंट का मान निकालना है मेरे भाई। तो बस बीस से काटो इसको पांच बार में, तीस का पांच गुना डेढ़ सौ, आठ पच्चीस चालीस यानी एक सौ चौवन जो होगा वो क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा option number B for Baahubali. ठीक है, बार बार बोलूंगा, सवाल में जब देखा करो तो थोड़ा सा नजरें दौड़ाया करो कि दिया क्या है, पूछा क्या है। ठीक है, ऐसा नहीं कि हाँ फॉर्मूला रटे और लगाने चले गए, नहीं, ऐसा नहीं करना मुन्ना, ऐसा ये गलती नहीं करना है। चलो आ जाओ, अगला सवाल देखो। अगला सवाल में क्या बोला गया है, कॉस्ट प्राइस और मार्केट प्राइस का रेशियो दे दिया गया, सी पी और आपको मार्केट प्राइस का रेशियो दो अनुपात तीन है, ratio of percentage profit and percentage discount तीन अनुपात दो है। हमसे बोला गया है डिस्काउंट का percentage कितना होगा। बताओ कितने मेथड से हम तुमको ये सवाल बताएं। एक मेथड चाहते हो, दो मेथड चाहते हो, तीन मेथड चाहते हो, चार मेथड चाहते हो, बताओ कितने मेथड चाहते हो। जितने मेथड बोलोगे उतने मेथड यहां पर बताएंगे, लेकिन कंसेप्ट रटवा देंगे, समझ लो। तो वीडियो को लाइक ठोकते रहो, हर जगह पे शेयर जो है वो करते रहो। समझ में आ गया? ईमानदारी से बनाए गए सब्सक्राइबर हैं डेढ़ लाख, ठीक है, फेक नहीं है, खरीदे नहीं है। तो बस आप लोगों का जो भी प्यार मिलता है हम उसमें बड़े खुश रहते हैं, चाहे दो सौ आए, ढाई सौ आए, पांच सौ लाइव हो, बड़ा खुशी होता है, क्योंकि ईमानदारी के हैं, पैसे देके बढ़ाए गए नहीं है, समझ रहे हो ना। तो बस ऐसे ही मन लगा के पढ़ते रहा करो, सपोर्ट ऐसे मिलते रहेगा, पढ़ाने में भी मजा आते रहेगा, चिंता मत करो, ठीक है। तो सवाल में देखो, कॉस्ट प्राइस और मार्केट प्राइस का जो रेशियो है वो कितना है, तो दो अनुपात तीन है यहाँ पे। और उसके बाद percentage प्रॉफिट और percentage डिस्काउंट का रेशियो कितना है, तीन अनुपात दो है। डिस्काउंट percentage पूछा गया है। धरती पे इससे आसान सवाल कुछ भी नहीं, ठीक। पहला मेथड, मेथड नंबर वन मैं आपको बताता हूं सॉल्व करने का क्या होता है वो सीखो जरा।
मेथड नंबर वन, एक गोल्डन फॉर्मूला होता है, वो गोल्डन फॉर्मूला ध्यान दे दो, पेपर में सबसे ज्यादा पूछा जाता है इसके ऊपर सवाल, और क्या पूछा जाता है वो भी देख लो। Market price upon cost price बराबर होता है किसके, तो हंड्रेड प्लस माइनस प्रॉफिट या loss percentage divided by hundred minus discount percentage. आपका एग्जामिनर क्या करेगा, लाभ या हानि का प्रतिशत दे देगा, डिस्काउंट का प्रतिशत दे देगा, ठीक है, और आपको यहां पर क्रय मूल्य दे देगा, बोलेगा अंकित मूल्य बता दो, या अंकित मूल्य क्रय मूल्य दे देगा और डिस्काउंट दे देगा, प्रॉफिट बता दो। तो जिस तरीके से जीवन में उसका नाम एकदम याद करके बैठे हो, उसी तरीके से ये फॉर्मूला भी याद करके बैठ जाना, ठीक है, उसी तरीके से ये फॉर्मूला भी याद कर लेना, बहुत बढ़िया सवाल आते हैं। चलो आ जाओ, तो मार्केट और कॉस्ट का देखो अनुपात कितना दिया गया है, तो मार्केट का तीन और कॉस्ट का दो, तो मार्केट के जगह पे तीन रखोगे, कॉस्ट के जगह पे दो रखोगे। साथ में percentage प्रॉफिट और percentage डिस्काउंट का रेशियो तीन अनुपात दो है, यानी प्रॉफिट को तीन एक्स मान ले, डिस्काउंट दो एक्स मान ले, तो उससे भी कर सकते हैं। तो हम यहां बोलेंगे कि हंड्रेड प्लस तीन एक्स और यहां पर हो जाएगा हंड्रेड माइनस दो एक्स। समझ में आ गया कि नहीं? प्रॉफिट को तीन एक्स मान लिया, डिस्काउंट को दो एक्स मान लिया, जरा गुना भाग लगा दो तो क्या बोलोगे, बोलोगे सर देखो तीन इंटू सौ, देखो तीन इंटू सौ तीन सौ हो जाएगा, और दो इंटू सौ दो सौ, तीन इंटू सौ तीन सौ, दो इंटू दो दो सौ, तीन सौ में से दो सौ चला गया तो कितना बचेगा, सौ बचेगा। यहां पर माइनस सिक्स एक्स हो जाएगा, ठीक है, और वहां पर तुम्हारा सिक्स एक्स हो जाएगा, वो सिक्स एक्स जाएगा तो हो जाएगा तुम्हारा बारह एक्स। तो एक्स का मान जो आएगा वो कितना आएगा, एक्स का मान सौ बटे बारह कह सकते हो, यानी यहां पर बोलोगे तो बारह अठे छियानवे, ठीक है, और चालीस आ जाएगा, बारह पचे यहां पर सौ बटे आठ हो जाएगा, जिसको आप कह सकते हैं चार से पच्चीस बटे तीन। एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, पच्चीस बटे तीन। तो डिस्काउंट का percentage बोला गया है, और डिस्काउंट को तुमने कितना माना था, टू एक्स माना था। कितना माना था, टू एक्स माना था। अगर एक्स का मान जो है, देखो एक्स का मान अगर सौ बटे बारह है और आपसे बोला गया डिस्काउंट का परसेंट कितना है, डिस्काउंट परसेंट को कितना माने हो लल्ला, तो टू एक्स माने हो, यानी इसका दोगुना कर दो, तो इसका दोगुना तुम्हारा कितना हो जाएगा बताओ, तो सौ बटे छह, और सौ बटे छह कितना होता है, सोलह दशमलव छह छह परसेंट होता है, वो करेक्ट आंसर है। फिर से समझ लो, यहां पर एक लाइन का बस सवाल है, बस इतने भर का सवाल है और खत्म हो जाएगा ये। यहां पर मार्केट सी पी का रेशियो दे दिया गया है, प्रॉफिट परसेंट डिस्काउंट परसेंट का दे दिया गया है, एक्स का मान निकालेंगे, एक्स का दोगुना बताना था, दोगुना कर देंगे सौ बटे छह, सोलह दशमलव छह छह percent is the correct answer. B for Baahubali, B for Baahubali जो होगा वो क्या होगा हमारा करेक्ट आंसर होगा। चलो आ जाओ, एक और सवाल देखते हैं, बड़ा खूबसूरत सवाल देखते हैं, थोड़ा लॉजिकल प्रश्न है, कैलकुलेटिव नहीं है, बस लॉजिकल है। देखते हैं इस लॉजिक को कौन तोड़ पाता है, देखते हैं इस लॉजिक को कौन तोड़ पाता है। तब तक अपनी क्लास जो है हम थोड़ा आगे बढ़ा दें, जो हमारी एप्लीकेशन पर होने वाली है अभी, ठीक है। चलिए देखते हैं लॉजिकल आंसर कौन दे रहा है, जल्दी से आंसर करिए, जल्दी से आंसर करिए आप लोग।
सभी का आंसर चाहिए मेरे भाई, सभी का। आप पढ़ोगे तो बहुत धांसू पढ़ाएंगे, इस बात को ध्यान रखो। प्री क्या मेंस तक निकलवा देंगे, बस पढ़ने की आप हौसला रखो, उड़ाने का हौसला हम आपको रखेंगे, ठीक है। सीधा सा बात है भैया, इंस्पेक्टर बने हैं तो इंस्पेक्टर बना सकते हैं, इतनी काबिलियत तो है। आप बनने का तो हौसला रखो, आपको चांद तक पहुंचा सकते हैं, ठीक है। चलिए सवाल में देखिए क्या बोला गया है। सेलिंग प्राइस जो है वो पांच गुना है किसके, डिस्काउंट के, ठीक है। तो सेम तरीके से हम क्या लिखेंगे, मार्केट प्राइस, फिर लिखेंगे सेलिंग प्राइस और फिर उसके बाद लिखेंगे यहां पर सी पी। सवाल में बोला गया किसी वस्तु का सेलिंग प्राइस पांच गुना है किसके, डिस्काउंट के। यानी अगर हम ऐसा बोलें कि देखो बात ऐसा है, डिस्काउंट अगर एक रुपया का है तो सेलिंग प्राइस उसका पांच गुना है। पांच रुपए के आइटम पे एक रुपया का डिस्काउंट, तो मार्केट प्राइस कितना था, तो मार्केट प्राइस छह रुपया का था, ठीक है। मतलब हम बोले कि देखो मार्केट और सेलिंग का अंतर क्या होता है, डिस्काउंट। डिस्काउंट को एक माना तो सेलिंग प्राइस पांच हो गया, पांच रुपए के सामान पे एक का डिस्काउंट तो मार्केट प्राइस कितने का हो गया, छह का हो गया। फिर सवाल में हमसे कहा गया है कि डिस्काउंट का जो प्रतिशत है वो बराबर है प्रॉफिट के परसेंट के। अब मुन्ना बताओ यहां डिस्काउंट का परसेंट कितना है, तो डिस्काउंट का परसेंट एक का डिस्काउंट छह के ऊपर, तो बोलोगे सर डिस्काउंट का जो बट्टा है वो एक बटे छह है, और यही बट्टा देखो ये डिस्काउंट का क्या है, percentage है, जब बट्टे में तोड़ोगे इतना आएगा। यही डिस्काउंट का परसेंट बराबर है प्रॉफिट के परसेंट के, यानी बोलोगे प्रॉफिट का परसेंट जो है वो एक बटे छह है। प्रॉफिट परसेंट एक बटे छह का मतलब हमारा कॉस्ट प्राइस कितना होगा, तो छह रुपया, और छह में एक का लाभ है तो सेलिंग प्राइस कितना होगा, सात रुपया। ये सवाल में हमारा अनुपात आ गया, ठीक है। सवाल में बोला गया डिस्काउंट का पांच गुना सेलिंग प्राइस है, सेलिंग प्राइस पांच है, एक है तो डिस्काउंट हमारा छह हो गया, बट्टा एक बटे छह, वही एक बटे छह हमारा प्रॉफिट परसेंट के बराबर, यानी सामान छह का तो बिकेगा सात में। सवाल में हमसे कुछ लोगों का रेशियो पूछा गया है, एकदम सबसे सटीक त्रिमूर्ति लगाओ यहाँ पे, सात है तो बगल में सात आएगा, पांच है तो बगल में पांच आएगा, सात छह क्या लिखेंगे बयालीस, सात पचे कितना हो जाएगा पैंतीस, छह पचे कितना हो जाएगा तीस। किसका किसका मान पूछा गया है, तो बोला गया है डिस्काउंट का और सी पी का तुम रेशियो बता दो, कितने का डिस्काउंट दिए हो सात का, और क्रय मूल्य कितना है तीस का, तो सात अनुपात तीस जो होगा वो क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा option number B for Baahubali, option number B for Baahubali यहाँ पे, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न बहुत ही खूबसूरत प्रश्न, एकदम ब्यूटीफुल क्वेश्चन है, इस बात को ध्यान रखिए। क्यों ब्यूटीफुल है मैं आपको बता रहा हूं। ये सवाल इस बार के आपके मेंस में भी आया था और दो हज़ार बीस के cgl में आया था, तो मेरा ऐसा दावा है कि पक्का cgl mains दो हज़ार बीस में ये आने वाला है। cgl के मेंस में दो हज़ार बीस में आएगा ही आएगा मेरे भाई। लव you भाई, लव you, ठीक है। चलो तो सवाल बना दो, सवाल बना दो, बस एक बार ये सवाल का आंसर दे दो, बस एक बार इस सवाल का आंसर दे दो, फिर हम समझ जाएंगे कि आपके कंसेप्ट क्लियर है, ठीक है।
बताइए। चलिए चलिए सर एक शायरी सुना दो। शायरी सुनोगे? हैं, आजकल बड़ा ट्रेंड में चल रहा है, चलो सुन लो, ठीक है, समझ जाओगे तो समझ जाना, ठीक है, मतलब यूं समझ लो बोल रहा हूं, अगर उस लेवल की आ, समझदारी हुई तो समझ जाना कि कहना क्या चाहता हूं। नजर ने नजर को नजर भर के देखा, नजर ने नजर को नजर भर के देखा, नजर को नजर की नजर लग गई। समझ में आया कि नहीं आया? नहीं समझ में आया? ऐसे समझ लो कि हमारी नजर ने उनकी नजर को नजर भर के देखा, हमारी नजर ने उनकी नजर को नजर भर के देखा, उनकी नजर को हमारे नजर की नजर लग गई। ठीक है, पढ़ लिया करो थोड़ा बहुत, शायरी भी चलते रहा करेगी। अब चलो सवाल को आ जाओ। क्या बोला गया है? बोला गया है सवाल में कि भैया देखो, एक वस्तु है जिसको किसी कीमत पे बेचा जाता है, यदि उसके कीमत के तैंतीस दशमलव तीन तीन परसेंट पर बेचा जाए, यदि उसके कीमत पे तैंतीस दशमलव तीन तीन परसेंट पे बेचा जाए तो नुकसान होगा कितने का? तैंतीस दशमलव तीन तीन परसेंट का। सवाल में क्या बोला गया है? सवाल में बोला गया है कि बताओ तुमको प्रॉफिट कितने का होगा, कितने परसेंट का, यदि उसके साठ परसेंट पर तुम बेचते हो। सवाल का पहला लाइन से आखिरी लाइन पे आते आते है ना, यही समझ में नहीं आएगा कि पहला लाइन क्या पूछा गया था मेंस का क्वेश्चन, और फिर किसमें दिया, प्री के क्वेश्चन में। तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप पढ़ रहे हैं हमसे यानी aditya ranjan से, और जब आप पढ़ेंगे तो आपको पता है कि सवालों को उड़ाया कैसे जाता है। बड़े आसानी से आप एक एक लाइन को इसको तोड़ेंगे और सवाल को आप बना पाएंगे। आप सिंपल सा जो है, ठीक है, आप सिंपल सा क्या करो, आप बोलो कि मान लेते हैं कि उसका जो सेलिंग प्राइस है वो कितना है, तो साठ रुपया है। मान लो कि उसका सेलिंग प्राइस कितना है, तो साठ रुपया है। फिर बोला गया है यदि हम उसके सेलिंग प्राइस के एक तिहाई पर बेचें, तैंतीस दशमलव तीन तीन पर बेचे यानी एक तिहाई पर बेचे, यानी यदि हम इसको नया सेलिंग प्राइस दें और इसका वो एक तिहाई हो, साठ का एक तिहाई कितना होता है, बीस होता है, तो यदि हम उसके एक तिहाई पर बेचें तो हमें जो है इतने प्रतिशत का नुकसान होगा, यानी हमें एक तिहाई का नुकसान होगा, हमें एक तिहाई का नुकसान होगा। तैंतीस परसेंट का मतलब एक तिहाई का नुकसान होगा, यानी तीन रुपए के सामान को एक के नुकसान पे बेचना पड़ेगा, यानी ये जो भी मान होगा ये दो का मान होगा, तो हमारा तीन का मान कितना होगा, तो तीस रुपए। बहुत बच्चों को यहां दिक्कत होगी, भैया तीस कैसे लेके आ गए। तो देखो ये जो बीस है, ये बीस क्या है, बीस वो पैसा है जब हमको तैंतीस दशमलव तीन तीन परसेंट का नुकसान हो रहा है, नुकसान हो रहा है। तैंतीस दशमलव तीन तीन का मतलब एक बटे तीन का नुकसान, यानी तीन में एक का नुकसान, यानी ये अगर हमारा दो का मान है तो सी पी निकालना है तो तीन से गुना करेंगे, इसलिए हमारा सी पी कितना आया, तो तीस रुपया आया। समझ में आ गया?
ठीक, अब उसके बाद सवाल में हमसे बोला गया है कि what is the percentage profit, कितने परसेंट का प्रॉफिट होगा यदि आप ओरिजिनल सेलिंग प्राइस के साठ परसेंट पर बेचते हैं। ओरिजिनल सेलिंग प्राइस कितना है, साठ रुपए, और साठ का साठ परसेंट कितना होगा, साठ का साठ परसेंट छत्तीस होगा। यानी अगर आप तीस रुपए के सामान को छत्तीस में बेचना चाहते हैं आपको फायदा कितने का होगा। तो सिंपल सा बात है भैया, इनका अनुपात निकालो, पांच अनुपात छह। पांच के सामान को छह में बेचना चाहते हो, लाभ कितने का, एक का, कितने के ऊपर, पांच के ऊपर, एक बटे पांच कितना होता है, ट्वेंटी परसेंट होता है। ठीक है सर, आपसे रिक्वेस्ट है कि बैंकिंग के लिए भी अरिथमेटिक का बैच लाइए। बिल्कुल मेरे भाई लेकर आएंगे, ठीक है बिल्कुल, और बहुत जल्द जो है आप लोगों का जो है बैच आएगा, चिंता मत करिए। ठीक, बैंकिंग का भी ये जितनी चीजें करा रहा हूं बैंकिंग के लिए बहुत सफिशिएंट है, इनको कायदे से पढ़ा करो, ठीक है। <clears throat> समझ में आ गया मेरे भाई। चलो तो इसी तरीके से जो है आज सारे के सारे क्वेश्चंस होते हैं खत्म। इसी तरीके से हमारा शेर शाह मैथ स्पेशल बैच चल रहा है विदाउट एनी रीडेमो। एक ही बैच का डेट अनाउंस होता है, उसी पर क्लासेस चलती हैं। हर महीने जो है नया बैच नहीं आता, एक बैच खत्म होता है फिर एक बैच आता है, ठीक है। तो इसी तरीके से हमारा जो बैच आया वो है पच्चीस अक्टूबर को। कंटेंट में आपको पता है कितना खतरनाक कंटेंट है। लेवल की बात करें तो बिल्कुल जीरो से हाई लेवल है। किसी से भी पूछ लो, टेलीग्राम पर, यूट्यूब पर आपको इस बैच के बारे में पूरी जानकारी मिल ही जाएगी और रिव्यू जो है वो हमारे भाई दोस्त यार मित्र सब बता देंगे। बाकी इसके अलावा अगर आपको कोई जानकारी चाहिए तो आप दो दिए गए नंबर हैं उस पर संपर्क कर सकते हैं, हमारी टीम तत्पर आपके सहायता में है। ठीक है, कहाँ से मिलेगा तो R J Vikramjit application download करके मिलेगा। सिर्फ maths का नहीं, इसी तरीके से इंग्लिश का भी प्लस कोर्स आपको मिलेगा, रीजनिंग का भी मिलेगा। अगर तीनों टीचर का आप त्रिमूर्ति यानी त्रिदेव का मतलब बैच लेना चाहते हैं, कॉम्बो लेना चाहते हैं तो आपको वो भी मिलेगा। ठीक है भाई, तो चलिए इसी तरीके से आज के सेशन को एंड करते हैं। कल इससे और अच्छे लेवल के क्वेश्चंस हम लगाएंगे थोड़ा बहुत। जितनी चीजें मैं करा रहा हूं उसको आप प्रैक्टिस जरूर करते रहें, ठीक है। और इसकी पीडीएफ हम कहाँ डाल रहे हैं, तो इसकी पीडीएफ हम टेलीग्राम पर डाल रहे हैं, तो टेलीग्राम से जो है आप जरूर डाउनलोड कर लेंगे। हमारे दो टेलीग्राम है, maths by aditya ranjan और rankers gurukul. चाहे थर्टी डेज थर्टी मैराथन हो, सोलह दिन सोलह मैराथन हो, जितने भी हिट सीरीज मैंने आप लोगों के लिए कराई है वो सभी का पीडीएफ हमारे टेलीग्राम पर है, तो आप उसको यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, और साथ में जाते जाते जो है प्यारे से मुस्कान के साथ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए ताकि डेली क्लासेस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। ऑल the best, खुश रहेंगे, मस्त रहेंगे, भगवान आप सभी को खुश रखें, मस्त रखें और जल्दी से सिलेक्शन दिलाएं ताकि जो मन में ये नेगेटिविटी है वो नेगेटिविटी खत्म हो, जो बेरोजगारी का जो पीड़ा है, जो कष्ट है वो खत्म हो, जो जिस मुश्किल से आप रह रहे हैं अपने सोसाइटी में। क्योंकि यार देखो आ, मैं उस सिचुएशन को खुद जानता हूँ कि जब एक छोटा सा कमरा आ, मतलब लेना भी बड़ा मुश्किल सा हो गया था। बारह सौ रुपये मेरे रूम का किराया था दिल्ली में, दो लोग मिलकर शेयर करते थे, चौबीस सौ रुपये का रूम था, बारह बारह सौ रुपये देते थे, ठीक है। उसी रूम में खाना है, उसी रूम में सोना है, उसी रूम में पढ़ाई भी करना है। बहुत मुश्किल की लाइफ गुजरी है, मतलब यूँ समझ लो एकदम ज़मीन से उठकर आना पड़ा है। तो वो सिचुएशन मैं आप लोगों की यहाँ पे समझ सकता हूँ, ठीक है।
तो बस उस सिचुएशन में ज़्यादा ज़िंदगी ना जियो, ठीक है। अपने आप को थोड़ा सा ऊपर उठाओ, थोड़ा कम मेहनत कर रहे हो थोड़ा ज़्यादा मेहनत करना शुरू कर दो, ठीक है, क्योंकि लाइफ टाइम वहाँ पर नहीं रहना, ठीक है। थोड़ा आपका किस्मत कहीं और है, इससे अच्छी जगह पर लिखा हुआ है, तो वो जो है वो ज़रूर पाना है जो आपके हक में है, जो आपके किस्मत में है, ना कि उसी में रह जाना जो आपको दिया गया है। कहा जाता है ना कि जो मिला है वो आपको आपके माँ बाप की किस्मत के मिला है, लेकिन जहाँ पर आप एंड करेंगे वो डिपेंड करता है आपकी किस्मत पे। तो आप अपने आप को कहाँ लेकर जाना चाहते हैं वो आपके ऊपर निर्भर करता है, ठीक है। आप अपने आप को बहुत ऊपर लेके जाना चाहते हैं, आप बिल्कुल पढ़ाई नहीं करना चाहते, आप इनकम टैक्स ऑफिसर बनना चाहते हैं या आप एक आई ए एस बनना चाहते हैं, ये सभी बातें आपके ऊपर डिपेंड करती हैं, आपके मेहनत के ऊपर डिपेंड करती हैं। तो अगर इधर उधर कहीं समय बर्बाद कर रहे हैं तो अभी थोड़ा ठहर जाइए, थोड़ा रुक जाइए, ठीक है। एक बहुत अच्छे हमारे मित्र हैं, आप देखेंगे तो फेसबुक पे सर्च करेंगे लव गुप्ता करके मिलेगा। वो एक ऐसे स्टूडेंट थे जिनसे मैं काफ़ी इंस्पायर होता था, एक बहुत अच्छे पर्सनालिटी, ऑल इंडिया रैंक की बात करें तो उनकी सिक्स है, और राइट now जो है वो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर में है, ठीक। एक वक्त था जहां पर ऐसा आता था कि आ, आ, उनको फीवर था, उनके पेपर के बीस दिन पहले, मैं अगर आपको खबर बताऊं तो बीस दिन पहले उनको फीवर था, एक सौ नब्बे एक सौ बानवे के करीब में उनको फीवर था, और उनके मेंस का पेपर था बीस दिन पहले। तो उस समय लव से बोला गया कि यार थोड़ा आराम कर ले, आ, पेपर है तो बाद में दे देना आप आराम से, कोई दिक्कत की बात नहीं। बट एक ही बात उनकी स्टेटमेंट बहुत अच्छी लगी मुझे, जो आ, उन्होंने कहा था कि भाई देख, अगर नहीं पढ़ूंगा ना तो मर जाऊंगा, क्योंकि इतिहास गवाह है कि पढ़ने की वजह से कोई कभी मरा नहीं है। और आज जब आप उनके फेसबुक पे जाएंगे, जब आप सर्च करेंगे, जब आप देखेंगे तो वादियों में अलग अलग कंट्रीज में वो घूमते हैं, बगदाद में वो पोस्टेड हैं, ठीक है, वहाँ अलग अलग कंट्री में जो है वहाँ के मिनिस्ट्री से उनकी काफ़ी पहचान है। तो आज वो तब घूम पा रहे हैं जब उन्होंने अपने कल को एक छोटे से कमरे से स्टैब्लिश किया था, उसी में मेहनत की थी, अपने आप को काफ़ी रगड़ा था एक तरीके से कह सकते हो, सोलह घंटे, बारह बारह चौदह चौदह घंटे की मेहनत की थी। तो वो अंधेरा जो है, जो एक रूम में उन्होंने मेहनत की थी, आज वो पूरी की पूरी दुनिया में उनको कामयाब बना रहा है। शायद तब एक शर्ट एक जीन्स में उन्होंने अपने ज़िंदगी का गुजारा किया होगा, लेकिन आज उनके हाथ में ये है कि जिस ब्रांड का वो कपड़ा पहनना चाहे उस ब्रांड का वो कपड़ा पहन सकते हैं। तो एक जो है ना, ये झलक बहुत ज़रूरी है। अगर मैं आप सभी को आपके सिलेक्शन के बाद का जो झांकी कहते हैं वो अगर मैं आपको अभी दिखा दूं तो शायद आप लोग अपनी मेहनत दोगुनी कर दोगे, इस बात का ध्यान रखो। आपके अपने सोसाइटी में आपकी कितनी वैल्यू होनी शुरू हो जाएगी, लोग कितना आपको रेस्पेक्ट देना शुरू कर देंगे जब आपका सिलेक्शन आ जाएगा। तो वो चीज़ें जो हैं आप इमेजिन करिए, उन चीज़ों के साथ आप पढ़िए, समय मत बर्बाद करिए। मूवी आते रहती है, समय चलता रहता है, यूट्यूब पर ये सब चलता रहता है, ये सब आपके लिए नहीं है। आपके लिए क्या है, आपके लिए पढ़ाई आपकी ज़रूरी है। कौन किसको क्या बोला, कहाँ पर किसकी जो है भैंस किसके साथ भागी, ये सब कुछ नहीं सोचना है। कंगना रनौत का क्या स्टेटमेंट है, ठीक है, फलाने का वीडियो आया है देख लेते हैं, आपको इन सबसे कोई मतलब नहीं है। आपको मतलब होना चाहिए अपने मॉक टेस्ट से, आपको मतलब होना चाहिए आपके सिलेबस से कि वेदर आपका सिलेबस कंप्लीट है या नहीं है, आप कायदे से पढ़ पा रहे हैं कि नहीं पढ़ पा रहे हैं, वो बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इस बात पे जो है वो ध्यान रखिए, मन लगाकर पढ़िए, हमारी दुआएं आपके साथ हैं। All the best, love you all, take care.